अध्याय ग्यारह श्लोक संख्या तीन और चार। आप लोग अपनी गीता निकाल लीजिए।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओके, शब्दार्थ पढ़ेंगे पहले। एवं इस प्रकार, एतत् यह, यथा जिस प्रकार, आत्थ कहा है, त्वम आपने, आत्मानम अपने आप को, परम ईश्वर हे परमेश्वर, दृष्टुम देखने के लिए, इच्छामि इच्छा करता हूँ, ते आपका, रूपम रूप, ऐश्वरम दैवी पुरुषोत्तम हे पुरुषों में उत्तम। ठीक है, आप लोग मेरे पीछे दोहराइए। एवं एतद् यथार्थत्वम् आत्मानं परमेश्वर द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम् ऐश्वरं पुरुषोत्तमम्। एवम् एतद्यथार्थत्व त्वमात्मनं परमेश्वरम्। एवम् एतद् यथार्थत्वम् आत्मानं परमेश्वर द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम् ऐश्वरं पुरुषोत्तमम्। एवम् एतद् यथार्थत्वम् आत्मानं परमेश्वर द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम् ऐश्वरं पुरुषोत्तमा।
एवम् एतद्यथातत्त्वम् आत्मानं परमेश्वर। द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम्। ऐश्वरं पुरुषोत्तम।
एवं एतद्यथा तत्त्वम्
एवम् एतद्यथा तत्त्वम्
आत्मानं परमेश्वर।
आत्मानं परमेश्वर।
द्रष्टुमिच्छामि ते रूपम्।
द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम्।
ईश्वरं पुरुषोत्तम।
ईश्वरं परमात्मा। माताजी।
एवम् एतद्यथा तत्त्वम्
एवम् एतद्यथा तत्त्वम्
आत्मानं परमेश्वर।
आत्मानं परमेश्वरं
द्रष्टुमिच्छामि ते रूपम्।
द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम्।
ऐश्वरं पुरुषोत्तम।
ऐश्वरं पुरुषोत्तमा।
एवमेतद्यथा
एवमेतद्यथा
आत्मानं परमेश्वर।
आत्मानं परमेश्वर।
द्रष्टुमिच्छामि ते रूपम्।
द्रष्टुम् इच्छामि ते रूपम्।
ऐश्वरं पुरुषोत्तम।
ऐश्वरं पुरुषोत्तम। अनुवाद एवं तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की हे पुरुषोत्तम, हे परमेश्वर, यद्यपि आपको मैं अपने समक्ष आपके द्वारा वर्णित आपके वास्तविक रूप में देख रहा हूँ, किंतु मैं ये देखने का इच्छुक हूँ कि आप इस दृश्य जगत में किस प्रकार प्रविष्ट हुए हैं। मैं आपके उसी रूप का दर्शन करना चाहता हूँ। तात्पर्य, भगवान ने ये कहा कि उन्होंने अपने साक्षात स्वरूप में ब्रह्मांड के भीतर प्रवेश किया है। फलतः यह दृश्य जगत संभव हो सका है और चल रहा है। जहाँ तक अर्जुन का संबंध है, वह कृष्ण के कथनों से प्रोत्साहित हैं, किंतु भविष्य में उन लोगों को विश्वास दिलाने के लिए जो कृष्ण को सामान्य पुरुष सोच सकते हैं, अर्जुन चाहते हैं कि वह भगवान को उनके विराट रूप में देखें, जिससे वे ब्रह्मांड के भीतर से काम करते हैं, यद्यपि वे इससे पृथक हैं। अर्जुन द्वारा भगवान के लिए पुरुषोत्तम संबोधन भी महत्वपूर्ण है। चूँकि वे भगवान हैं, इसलिए वे स्वयं अर्जुन के भी भीतर उपस्थित हैं, अतः वे अर्जुन की इच्छा को जानते हैं। वे यह समझते हैं कि अर्जुन को उनके विराट रूप का दर्शन करने की कोई लालसा नहीं है, क्योंकि वह उनको साक्षात देखकर पूर्णतया संतुष्ट हैं। किंतु भगवान यह भी जानते हैं कि अर्जुन अन्यों को विश्वास दिलाने के लिए ही विराट रूप का दर्शन करना चाहते हैं।
अर्जुन को इसकी पुष्टि के लिए कोई व्यक्तिगत इच्छा नहीं न थी। कृष्ण यह भी जानते हैं कि अर्जुन विराट रूप का दर्शन एक आदर्श स्थापित करने के लिए करना चाहते हैं, क्योंकि भविष्य में ऐसे अनेक धूर्त होंगे जो अपने आप को ईश्वर का अवतार बताएँगे। अतः लोगों को सावधान रहना होगा। जो कोई अपने को कृष्ण कहेगा, उसे अपने दावे की पुष्टि के लिए विराट रूप दिखाने के लिए सन्नद्ध रहना होगा। श्लोक संख्या चार, मन्यसे यदि तच्छक्यं मया द्रष्टुमिति प्रभो, योगेश्वर ततो मे त्वं दर्शयात्मानमव्ययम्। हे प्रभु, हे योगेश्वर, यदि आप सोचते हैं कि मैं आपके विश्व रूप को देखने में समर्थ हो सकता हूँ तो कृपा करके मुझे अपना असीम विश्व रूप दिखलाइए। तात्पर्य, ऐसा कहा जाता है कि भौतिक इंद्रियों द्वारा ना तो परमेश्वर कृष्ण को कोई देख सकता है, ना सुन सकता है और ना अनुभव कर सकता है। किंतु यदि कोई प्रारंभ से भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लगा रहे तो वह भगवान का साक्षात्कार करने में समर्थ हो सकता है। प्रत्येक जीव आध्यात्मिक स्फुलिंग मात्र है, अतः परमेश्वर को जान पाना या देख पाना संभव नहीं है। भक्त रूप में अर्जुन को अपनी चिंतन शक्ति पर भरोसा नहीं है। वह जीवात्मा होने के कारण अपनी सीमाओं को और कृष्ण की अकल्पनीय स्थिति को स्वीकार करता है। अर्जुन समझ चुका था कि एक क्षुद्र जीव के लिए असीम अनंत को समझ पाना संभव नहीं है। यदि अनंत स्वयं प्रकट हो जाए तो अनंत की कृपा से ही उसकी प्रकृति को समझा जा सकता है। यहाँ पर योगेश्वर शब्द भी अत्यधिक, अत्यंत सार्थक है, क्योंकि भगवान के पास अचिंत्य शक्ति है। यदि वे चाहें तो असीम होकर भी अपने आप को प्रकट कर सकते हैं। अतः अर्जुन कृष्ण की अकल्पनीय कृपा की याचना करते हैं। वह कृष्ण का को आदेश नहीं देते। जब तक कोई उनकी शरण में नहीं आता और भक्ति नहीं करता, कृष्ण अपने को प्रकट करने के लिए बाध्य नहीं है। अतः जिन्हें अपनी चिंतन शक्ति मनोधर्म का भरोसा है, वे कृष्ण का दर्शन नहीं कर पाते। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं स्वजीवं। साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं। श्रीराधाकृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णकरुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त।
राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च। पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। हरे कृष्णा। तो फिर से काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इन दो श्लोकों में प्रभुपाद जी मेंशन कर रहे हैं समझने के लिए, यथाशक्ति यथामति उसको प्रयास करेंगे डिस्कस करने का। इससे पहले एक छोटी सी समरी कि कैसे भगवान आज क्या प्रसंग चल रहा है, हम लोग कहाँ तक पहुँचे हैं अभी गीता में। तो महाभारत के युद्ध में अर्जुन मेन हीरो हैं और सेनाएँ तैयार हैं युद्ध करने के लिए। अर्जुन के हृदय में डाउट आ गया कि मुझे क्या करना चाहिए, मैं अधर्म कर रहा हूँ कि धर्म कर रहा हूँ। शक्तिमान है, पहले बहुत बार पांड अकेले ही कौरवों को हरा चुके हैं, एक बार एटलीस्ट सबको, सब कौरवों को एक साथ हरा चुके हैं, बहुत सारे बड़े बड़े युद्ध कर चुके हैं। तो ऐसा नहीं है कि उनके पास शक्ति की कमी है या उन्होंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया युद्ध को, लेकिन आ, अपने प्रियजनों को देखकर उनके हृदय में डाउट आ जाता है कि मुझे ये युद्ध करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। और भगवान की शरण ग्रहण करते हैं, भगवान को रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान कृपया मेरा मार्गदर्शन करिए। भगवान इमीडिएटली गुरु की पोजीशन स्वीकार कर कर उनको आ, उनके जो मेन डाउट्स हैं उनको धीरे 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 करके उनके सारे डाउट्स को रिजॉल्व करते हैं। मेन डाउट उनका ये है कि मैं अगर अपने एक राज्य की प्राप्ति के लिए अपने प्रियजनों का वध करूंगा तो ये पाप का काम होगा और ऐसा करने से बहुत सारी सामाजिक प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होंगी, तो मुझे ये युद्ध नहीं करना चाहिए। तो भगवान उनका पूरा का पूरा पर्सपेक्टिव चेंज कर देते हैं। उनको बोलते हैं कि देखो अभी आप जिस पर्सपेक्टिव से सोच रहे हो उसके हिसाब से आप अपने बारे में सोच रहे हो कि मुझे किस चीज़ में सुख मिलेगा, मुझे किस चीज़ में दुख होगा, और इस प्लेटफॉर्म पे आप सोच रहे हो, और जिस चीज़ के लिए दुख कर रहे हो वो दुख करने योग्य नहीं है। तो भगवान धीरे धीरे उनको समझाते हैं कि अर्जुन आपकी पोजीशन क्या है, आप मेरे से कैसे संबंधित हो, यानी कृष्ण से कैसे संबंधित हो, और उस संबंध में आपको क्या कार्य करना चाहिए, और उससे निर्धारित हो जाएगा कि धर्म क्या है, अधर्म क्या है। हम में से कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसके सामने सेम सिचुएशन है, राइट। हम लोग कोई युद्ध नहीं लड़ रहे हैं अभी, किसी को अपने प्रियजनों का वध नहीं करना है। तो ये गीता की रेलेवेंस अगर हम ये सोचेंगे कि ये उसी पोजीशन के लिए, उसी सिचुएशन के लिए रेलेवेंट थी, तो हमें लगेगा गीता हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है। लेकिन भगवान सूत्र हमें बता रहे हैं कि हर समय, हर किसी सिचुएशन में जब कोई द्वंद्व हमारे सामने आ जाए कि क्या सही है क्या गलत है, तो क्या चीज़ों का ध्यान करना है कि हम कौन हैं, हमारी एग्जिस्टेंस किस लिए है, हमारा भगवान से क्या संबंध है और वो भगवान हमसे क्या चाहता है। अगर इन सूत्रों के ऊपर हम कार्य करेंगे तो हमें डिसीजन मिल जाएगा, हमें अपने आप समझ में आ जाएगा कि क्या धर्म है, इस पर्टिकुलर सिचुएशन में जो धर्म संकट उत्पन्न हो रहा है इसमें मुझे क्या करना चाहिए। क्या रहेगा मेन सिद्धांत कि धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम, धर्म भगवान की वाणी है, भगवान क्या चाहते हैं मुझसे वो करूंगा तो मेरे को मेरे सारे के सारे संशय दूर हो जाएंगे। तो अर्जुन के साथ यही होता है, भगवान आधे घंटे के अंदर दसवें अध्याय पे पहुंच गए होंगे, पैंतालीस मिनट में चालीस मिनट पूरी गीता बोली उन्होंने, और आधे घंटे के अंदर जो उन्होंने दस अध्याय कवर कर दिए उसके अंदर से ही अर्जुन ने बोल दिया, दसवें अध्याय के शुरुआत में अर्जुन ने बोल दिया कि भगवान आपने जो कुछ बोला है सब सही है, मुझे समझ में आ चुका है, मेरा द्वंद्व खत्म हो चुका है। पिछले हफ्ते हमने चर्चा करी थी कि कैसे कैसे क्या क्या द्वंद्व था अर्जुन के हृदय में और कैसे वो खत्म हुआ। तो नौ अध्याय के अंदर यानी दूसरे अध्याय से लेकर दसवें अध्याय तक अर्जुन का सारा द्वंद्व खत्म हो गया। फिर अर्जुन, अगर आप अपने गीता में जाएंगे टेन पॉइंट सिक्सटीन में जाइए, अर्जुन जो है भगवान से रिक्वेस्ट करते हैं, एक्चुअली पंद्रह नंबर से आप देख सकते हैं कि हे परम पुरुष, हे सबके उद्गम, हम्म, हे परम पुरुष, हे सबके उद्गम, हे समस्त प्राणियों के स्वामी, हे देवों के देव, हे ब्रह्मांड के प्रभु, निस्संदेह एकमात्र आप ही अपने को अपनी अंतरंगा शक्ति से जानने वाले हैं। इंपॉर्टेंट है ये आज के डिस्कशन के लिए कि आप ही भगवान अपनी अंतरंगा शक्ति से आपको जानने वाले हैं। अब कृपया करके विस्तार पूर्वक मुझे अपने उन दैवी ऐश्वर्यों को बताएं जिनके द्वारा आप इन समस्त लोकों में व्याप्त हैं। अर्जुन ने रिक्वेस्ट करी कि अपने दैवी ऐश्वर्यों को बता दीजिए। भगवान इसके बाद आगे बोलते हैं कि देखो मेरे तो अनंत ऐश्वर्य हैं, कहाँ तक तुमको बताएंगे और कहाँ तक तुम सुन पाओगे। तो भगवान कुछ प्रमुख ऐश्वर्यों के बारे में अर्जुन को बताते हैं, 82 ऐश्वर्यों के बारे में अगले श्लोकों में कवर करते हैं। लेकिन अर्जुन का आशय क्या है? अर्जुन बोलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं भगवान का अनंत जो वैभव है, भगवान की जो अनंत शक्ति है, भगवान की जो अनंत पावर है, उसको अर्जुन देखना चाहते हैं। तो ये सब सुनने के बाद बयासी श्लोकों के अंदर या बयासी विभूतियों को सुनने के बाद भी अर्जुन का हृदय में ये भाव आ रहा है कि मुझे भगवान का वही ऐश्वर्य देखना है जिससे भगवान सारे संसार में व्याप्त हो जाते हैं। हर जगह भगवान जिस ऐश्वर्य से व्याप्त होते हैं मुझे वो देखना है। ठीक है, अब ये इलेवेंथ चैप्टर कई सारे ऐसे सो कॉल्ड रिलीजनिस्ट हैं या सो कॉल्ड स्पिरिचुअलिस्ट हैं जो इसको बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। वो इसको क्यों इंपॉर्टेंस देते हैं? वो ये बोलते हैं कि गीता का जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो ग्यारहवां चैप्टर है। क्यों ऐसा है? क्योंकि इसमें हमें भगवान की असली पहचान पता लगती है।
कि भगवान वो नहीं है जो दिख रहे हैं, भगवान वो नहीं है जो द्विभुज रूप में, एक श्याम सुंदर रूप में जो भगवान दिख रहे हैं, वो वो नहीं है। भगवान तो एक्चुअली निराकार हैं, उनका कोई एक आकार नहीं है, क्योंकि भगवान स्वयं कह रहे हैं कि मैं हर जगह व्याप्त हूँ, हर चीज मेरे से कंट्रोल हो रही है। तो अगर हर चीज हर जगह भगवान व्याप्त हैं तो वो भगवान एक जगह सीमित तो हो ही नहीं सकते। तो वो ये कहते हैं कि यहाँ पर ग्यारहवें चैप्टर के अंदर आकर हमें भगवान की असली पहचान मिलती है। अब इस भाव के पीछे उनका आशय क्या रहता है? हम लोग संसार में क्यों आए हैं? ये तो आप सब जानते हैं, क्यों आए हैं संसार में? भगवान से द्वेष कर कर। हम भगवान की तरह बनना चाहते हैं। क्या बनना चाहते हैं? भगवान की तरह एंजॉयर बनना चाहते हैं। तो इसलिए तो आगे संसार के अंदर काफी कुछ स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग के बाद भी हमारे हृदय से भगवत भगवान बनने का ये भाव गया नहीं। तो अब जब सब कुछ सुन लिया, सारी भगवान की शक्तियों को सुन लिया, तो अब कैसे भगवान बनेंगे? तो जो मायावादी हैं, जो क्या बोलते हैं उसको, निरीश्वरवादी हैं, उनके हृदय में क्या भाव आता है कि चलो जी भगवान को एक नॉन स्पेसिफिक एंटिटी बना देते हैं, और क्योंकि भगवान ये कह ही रहे हैं कि हम सभी भगवान के अंश हैं, मैं भी उस नॉन स्पेसिफिक एंटिटी का पार्ट बन जाऊँगा। मैं इसको थोड़ा इलेबोरेट करूँगा इस चीज को, तो फिर मैं भी भगवान बन जाऊँगा। तो मायावादी सिद्धांत का धरातल क्या है कि मुझे भगवान बनना है, और मुझे भगवान जब सब कुछ सुन लिया, सबसे समझ लिया कि मैं भगवान तो हूं नहीं, देख रहा हूं कि मेरी स्थिति क्या है, मैं अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख पा रहा हूं, मेरी शक्तियां सीमित हैं, फिर भी मुझे भगवान तो बनना है, मैं भगवान हूं, ऐसा भाव जब हृदय के अंदर है तो फिर उस परम सत्ता को, परम भगवान को भी निराकार बना दो, और उस निराकार का मैं भी अंश हूं, इस तरीके से मैं भगवान बन जाऊंगा, इस तरीके से मुझे भगवान की श्रेणी में गिन लिया जाएगा। इस भावना के साथ मायावादी लोग इस चैप्टर को सबसे इंपॉर्टेंट बताते हैं, बोलते हैं भगवान यही है जो इसमें जो स्वरूप दिखाया जा रहा है। लेकिन और, और वो अर्जुन के ऊपर भी ये आक्षेप करते हैं कि अर्जुन ने भी देखो उस रूप को माना, जीवन भर बचपन से अभी तक वो भगवान का दर्शन कर रहे हैं, भगवान के साथ खेल कूद रहे हैं, भगवान के साथ व्यवहार कर रहे हैं, लेकिन वो संतुष्ट नहीं है, भगवान के उस स्वरूप से संतुष्ट नहीं है अर्जुन। सिर्फ ये एक दो श्लोक बोलने के कारण अर्जुन के ऊपर ये आक्षेप लग रहा है कि भगवान का निराकार जो स्वरूप है, जो विश्व रूप है, जिसमें भगवान का कोई स्पेसिफिक एक आकार नहीं है, उसका दर्शन करके ही अर्जुन संतुष्ट होते हैं। ऐसा आक्षेप है अर्जुन के ऊपर, है ना। कई सारे लोग ऐसा आक्षेप करते हैं, लेकिन आचार्य जो भगवान को जानते हैं, अब आप कोई बोल सकते हो कि भाई हम क्यों इस बात को माने, इसमें जो प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में लिख दिया है, ये तो प्रभुपाद ने लिख दिया है, इसको क्यों माने? क्या कहोगे आप लोग? क्या लिखा है तात्पर्य के अंदर प्रभुपाद जी ने? अब थोड़ा सा पढ़ते हैं फिर से। प्रभुपाद जी कह रहे हैं, भगवान ने ये कहा कि उन्होंने अपने साक्षात स्वरूप में ब्रह्मांड के भीतर प्रवेश किया है, फलतः यह दृश्य जगत संभव हो सका है और चल रहा है। जहाँ फिर एक दो लाइन स्किप कर देते हैं। हाँ, अर्जुन द्वारा भगवान के लिए पुरुषोत्तम संबोधन भी महत्वपूर्ण है। चूँकि वे भगवान हैं इसलिए वे स्वयं अर्जुन के भीतर भी उपस्थित हैं, अतः वे अर्जुन की इच्छा को जानते हैं। अब ये जो स्टेटमेंट है ये श्लोक में नहीं आ रहा है एग्जैक्टली। क्या कह रहे हैं प्रभुपाद जी, एक्सप्लेनेशन क्या दे रहे हैं कि अर्जुन के हृदय में भी भगवान विराजमान है, क्योंकि वो सबके अंदर विराजमान है। इसमें कोई गलत बात है? कोई गलत बात नहीं, भगवान सबके हृदय में है। फिर प्रभुपाद कह रहे हैं कि अर्जुन के हृदय का जो भाव है उसको भगवान जान रहे हैं कि अर्जुन की असंतुष्टि नहीं है, भगवान का निराकार स्वरूप। इधर आप लोग ध्यान दीजिए, सब मेरी तरफ देखिए। भगवान का विश्व रूप देखने से अर्जुन संतुष्ट होंगे ऐसा नहीं है। इसके पीछे अर्जुन की इस डिमांड के पीछे एक दूसरा कारण है। ये आचार्य रिवील कर रहे हैं। कैसे आचार्य रिवील कर पा रहे हैं? जैसे मान लीजिए कि हमारे जैसी, हम एक जैसी विचारधारा के जब लोग होते हैं तो हम समझ लेते हैं कि सामने वाले के हृदय में क्या इच्छा होगी, समझ लेते हैं ना। हम भी वैसे ही सोच रहे हैं, वो भी ऐसी सोच रहा होगा, ऐसी समझ रहा होगा। हरे कृष्णा, ये भी यही समझ रहा है कि इसको बंद करना चाहिए, कीर्तन होना चाहिए। <laughs> ये मायावाद की बात करके कोई फायदा नहीं होना है, है ना। ये भी समझ रहा है, मायावादियों की बात मत करो। वैष्णव लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं जब कोई मायावादी <laughs> बात करता है, <laughs> है ना, तो उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा। <laughs> तो ये जो मायावादी सिद्धांत है ये इतना खतरनाक है कि छोटा सा बच्चा जो वैष्णव है ना उससे भी टॉलरेट नहीं हो रहा है, क्योंकि हम भगवान के अस्तित्व को मिटा रहे हैं मायावाद का नाम लेकर। तो प्रभुपाद जी, हम जो बात कर रहे थे, प्रभुपाद जी वैष्णव हैं और आचार्यों की परंपरा से वो जानते हैं। आचार्य कौन है? जो भगवान के हृदय के भाव को जानते हैं, वो आचार्य हैं और वो भगवान के हृदय के भाव को रिवील कर रहे हैं। वही आचार्य अर्जुन कौन है? हमारी परंपरा के आचार्य हैं, है ना। सबसे पहले परंपरा जो अभी शुरू हुई है उसके आचार्य हैं। तो अर्जुन इस भाव से इस प्रश्न को पूछ रहे हैं कि भगवान ने इतना सारा अभी व्याख्यान कर दिया पिछले श्लोकों के अंदर कि मेरी हर चीज का सोर्स मैं हूं, तो आने वाले समय में लोग ऐसे आएँगे जो ये बोलेंगे कि दिखाओ मुझे, ये देखना है मेरे को। तो भगवान अगर दिखा दिए होंगे ये वाला स्वरूप, तो फिर उनको कन्विंस किया जा सकता है कि देखो भगवान ने ये विश्व रूप दिखाया है, और अगर आप अपने आप को भगवान क्लेम कर रहे हो, अगर आप ये मानते हो कि आप भी भगवान हो, तो दिखाओ, आप भी अपना विश्व रूप दिखाओ। इसलिए अर्जुन को, अर्जुन भगवान से ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं। हालाँकि उनको इस स्वरूप से कोई लेना देना नहीं है, उनका कोई इसमें आनंद नहीं है। आगे जैसे जैसे हम इसको पढ़ेंगे गीता में, इस चैप्टर को आगे के श्लोकों में, ये और क्लियर होता चला जाएगा। जो बात मैं आज कह रहा हूं, कुछ लोगों को इस पे डाउट हो सकता है, जब ये चैप्टर के एंड तक पहुंचेंगे, अपने आप भगवान की वाणी से, अर्जुन के व्यवहार से ये सब बातें एकदम क्लियर हो जाएंगी।
लेकिन ये क्लियर कब होंगी अधिकांश लोगों को? जब वो चैप्टर के एंड में पहुँचेंगे। वैष्णवों को, प्रभुपाद को ये क्लियर पहले दिन से है। वो हमेशा से जानते हैं कि भगवान की स्थिति क्या है और भगवान अपने जो द्विभुज, उनका जो मेन स्वरूप है, <clears throat> वो मेन स्वरूप है उनका। ये भगवान अच्छी तरीके से, वैष्णव पहले दिन से इस चीज को समझते हैं। तो अर्जुन के हृदय के भाव को प्रभुपाद जी यहाँ पर रिवील कर रहे हैं कि ये जो स्वरूप मांग रहे हैं इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, ये भगवान का परमानेंट स्वरूप नहीं है। ये भी आगे रिवील होगा। ये जो विश्व रूप है ये भगवान की परमानेंट एंटिटी नहीं है। अब इसमें <clears throat> कुछ बहुत सारी चीजें हमारे लिए सीखने योग्य हैं जो अर्जुन के कंडक्ट से हम सीख सकते हैं। तो अर्जुन की वाणी क्या है, वो क्या कह रहे हैं? <clears throat> यद्यपि मैं आपको अपने समक्ष आपके द्वारा वर्णित आपके वास्तविक रूप में देख रहा हूं, किंतु मैं यह देखने का इच्छुक हूं कि आप इस दृश्य जगत में किस प्रकार प्रविष्ट हुए हैं। मैं आपके उसी रूप का दर्शन करना चाहता हूं। ये तो उन्होंने अपनी एक रिक्वेस्ट, एक अर्जी दे दी भगवान को। अब आगे की बात देखिए, कितने सुंदर तरीके से अर्जुन कह रहे हैं, हे प्रभु, हे योगेश्वर, यदि आप सोचते हैं कि मैं आपके विश्व रूप को देखने में समर्थ हो सकता हूं तो कृपा करके मुझे अपना असीम विश्व रूप दिखलाइए। क्या भाव है इसके अंदर? ये जो स्टेटमेंट है उसमें अर्जुन का जो, जो भावना है वो कैसी भावना है कि मैं भगवान को तब मानूँगा, मानूँगा जब वो सामने मेरे प्रकट हो जाएँगे। ऐसी भावना है क्या? हम लोग जब बुक डिस्ट्रीब्यूशन पे जाते हैं तो हमें कई सारे ऐसे, कल भी मुझे कई सारे ऐसे मिले कलाकार लोग जो, जिनका ये क्लेम है, जैसे किसी को बुक दिखाई, उसने बोला कि जी मैं तो, मैं I am a non believer, मैं नहीं मानता भगवान को। तो जो लोग अपने आप को नॉन बिलीवर क्लेम करते हैं वो क्यों नहीं मानते भगवान को? क्योंकि वो ये चाहते हैं कि भगवान अपना प्रमाण देने के लिए सामने प्रकट हो जाएँ, राइट? बट ये कितना ही एब्सर्ड आर्ग्यूमेंट है ना, कितना ही बेतुका ये, ये रिक्वेस्ट है ना। जैसे कि कोई व्यक्ति बोले जी नरेंद्र मोदी जी आपको अगर अपने आप को प्रूव करना है कि आप एग्जिस्ट करते हो तो आपको यहाँ पे इमीडिएटली मेरे सामने प्रेजेंट होना पड़ेगा। बट क्या ये संभव है? नरेंद्र मोदी को कोई फर्क पड़ता है क्या कि हम उनको मानते हैं नहीं मानते हैं? उनका जो एक रूल है, अगर उन्होंने कोई रूल बनाना है और वो रूल बन गया, लॉ बन गई, तो वो हमें पालन करना पड़ेगा, भले हम माने या ना माने। जो भी प्राइम मिनिस्टर है, जो भी लीडर है, उसने जो रूल बना दिया वो हमको मानना पड़ेगा। हम माने ना माने उससे कोई उसको फर्क नहीं पड़ता है। इसी प्रकार भगवान को हम माने या ना माने, इससे भगवान को कोई फर्क नहीं पड़ता है।
भगवान कह रहे हैं मैं काल हूँ, जब अंत समय में मैं काल के रूप में आऊँगा तब आपको मानना पड़ेगा, आप ऐसे मत मानो, तब आपको मानना पड़ जाएगा। तो यहाँ पर अर्जुन का भाव एकदम डिफरेंट है। कई सारी चीजें इसमें जो गुरुजन है वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। कैसा भाव है? सबसे पहले अर्जुन का एक ये भाव है कि क्या मैं भगवान को देखने के लिए एलिजिबल भी हूँ या नहीं हूँ। अधिकांश टाइम हम अपनी एलिजिबिलिटी के बारे में विचार ही नहीं करते हैं, है ना। हम नहीं समझते हैं कि क्या हमें उनसे मिलने के लिए हम, हमारी कोई आ, क्या बोलते हैं एलिजिबिलिटी को, हमारी कोई क्षमता, हमारी कोई योग्यता भी है कि नहीं है। हाँ, हमारी कोई योग्यता भी है कि नहीं है, हम नहीं समझते इस चीज़ को। लेकिन अर्जुन का यहाँ पर भाव है कि भगवान मुझे नहीं पता कि मेरे लिए, जैसे जैसे उदाहरण के तौर पे कोई कोई व्यक्ति बीमार हो तो क्या वो अपने लिए खुद प्रिस्क्रिप्शन लिख सकता है कि मुझे क्या दवाई लेनी चाहिए? इवन डॉक्टर्स भी दूसरों को कंसल्ट करते हैं जाके, राइट? तो बीमार व्यक्ति को ये नहीं पता कि उसको कैसे वो ठीक होगा, दवाई कैसे उसको मिलेगी। इसी प्रकार से हमारी एलिजिबिलिटी है कि नहीं है भगवान को देखने की, भगवान को समझने की, ये हम नहीं डिसाइड कर सकते। तो यहाँ पर अर्जुन एक तरीके से भगवान से कह रहे हैं कि भगवान आप देखो, आप डिसीजन लो कि क्या आपका स्वरूप मैं देखूँ या ना देखूँ। लेकिन फिर इसमें और भी लेयर्स ऑफ आर्ग्यूमेंट हैं अर्जुन की। अर्जुन एक तरफ से ये भी जानते हैं कि एक्चुअली भगवान इतने करुणामय हैं कि अगर हम इनएलिजिबल भी हैं तो भी वो हम पर अहेतु की कृपा कर सकते हैं। बहुत सारे उदाहरण हैं शास्त्र में। पूतना अपने स्तनों में विष लगा के आई भगवान का वध करने के लिए। भगवान ने किसकी गति दी उसको? धात्री की गति दे दी, जो दूध पिलाने वाली माँ है उसकी गति दे दी पूतना को। ध्रुव महाराज गए थे, किस लिए गए थे? भगवान से अपने प्रपितामह से भी बड़ा राज्य मांगने गए थे, व्यापार करने गए थे। क्या गति दे दी भगवान ने? अपना ही पूरा जो एक प्लेनेट है जहां पे स्वयं रहते हैं उसका राजा बना दिया उनको, है ना। अजामिल ने किसका नाम लिया था? नारायण का नाम लिया था। क्यों नाम लिया था? अपने बेटे को बुला रहा था। तो उसको सारे कैसे कैसे पाप करे उसने, कैसे कैसे उसने अपनी पत्नी को, पर माता पिता को घर से निकाल दिया, वैश्या को घर पे ले आया, उससे संतान उत्पन्न करी, हर तरीके का चोरी चकारी करी, मर्डर्स करे, उन सबसे उसको क्षमा मिल गई। किस तरीके से? सिर्फ एक बार नारायण का नाम ले लिया था। बलि बलि महाराज ने प्रॉमिस किया भगवान को कि मैं तीन पग जमीन दे दूंगा आपको। प्रॉमिस पूरा नहीं कर पाए, दो ही पग दे पाए। तो भगवान ने क्या किया उनके साथ में? उनके चाकर बन गए, उनके द्वारपाल बन गए। तो भगवान को तो कोई छोटा सा बहाना चाहिए होता है कृपा करने के लिए। तो अर्जुन एक ये कह रहे हैं, क्योंकि ये रिक्वेस्ट अपनी लिख चुके हैं, अर्जी अपनी दे चुके हैं कि भगवान मैं आपके विश्व रूप का दर्शन करना चाहता हूं, बट मुझे नहीं पता कि मैं एलिजिबल हूं कि नहीं हूं। लेकिन मुझे ये पता है कि अगर मैं एलिजिबल नहीं भी हूं, अगर मैं कृपा का पात्र नहीं भी हूं, तो भी आप कृपा देने में आगे रहते हैं। आप समझ रहे हो? अब इसका हमारे से क्या लेना देना है?
वैष्णव कैसा होता है? ये वैष्णव कंडक्ट की बात हो रही है यहाँ पर, वैष्णव व्यवहार की बात हो रही है। हम हम लोग जब साधक होते हैं तब ऐसा हमसे हो जाता है कई बार कि हम बड़ी उम्मीद के साथ साधना करते हैं, है ना। शुरुआत में लोग समझा देते हैं कि आप नाम लो, आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। फिर भक्त बोलता है यार कष्ट तो लग रहा है बढ़ गए मेरे <laughs> जब से नाम लेना शुरू किया, ये क्या उल्टी कहानी चल रही है, है ना। लेकिन एक्चुअली कष्ट बढ़ते नहीं हैं, हमारे जो कष्ट हमारे जीवन में आने होते थे वो सरल होके आते रहते हैं। आने तो थे, पहले से लिखे हुए थे तभी आ रहे हैं, लेकिन आदमी को लगता है कि मैं भक्ति कर रहा हूँ तब से कष्ट तो और ज़्यादा बढ़ गया। तो जब कष्ट आने लग जाते हैं तो हम क्या करते हैं, रेजिग्नेशन लेटर लिख देते हैं भगवान को कि भैया भक्ति नहीं होगी हमसे, भक्ति बहुत भारी भारी भरकम काम है, भक्ति छोड़ो, इससे अच्छा वो साईं बाबा का ज़्यादा अच्छा आंगन है, वहाँ जाएंगे, वहाँ ज़्यादा आराम रहेगा, वहाँ पे इमीडिएट सुनवाई हो रही है हमारी। तो भक्ति हम छोड़ देते हैं। लेकिन यहाँ पर अर्जुन का कंडक्ट ये है, अर्जुन ये बता रहे हैं कि भगवान जो कुछ भी आप चाहोगे वो मेरे लिए श्रेयस्कर है, मुझे तो पता ही नहीं है कि पहले तो मेरी योग्यता है कि नहीं है, दूसरी मेरी कैपेबिलिटी भी है कि नहीं है आपको समझ पाने की, मेरी पात्रता भी है कि नहीं है, मेरे अंदर शक्ति भी है कि नहीं है आपको लेने के लिए। एक और भी चीज आ जाती है, सवाल आ जाता है, जैसे मान लीजिए हम सभी के शरीरों के अंदर छोटे छोटे वॉर्म्स हो सकते हैं, राइट, है ना, कुछ छोटे छोटे जीव होते हैं। अब हमारे शरीर के अंदर रहने वाला एक छोटा सा जंतु ये सोचे कि मुझे इस शरीर को देखना है, इस पूरे शरीर जिसमें मैं रह रहा हूं उसको देखना है, देख सकता है क्या वो? हम लोग कहाँ रह रहे हैं, हम कहाँ पे हैं, भगवान कहाँ कहाँ व्याप्त हैं? हर जगह व्याप्त हैं। तो क्या हमारी ये कैपेबिलिटी है कि हमारे शरीर के अंदर रहने वाले छोटे से जंतु को हम अपना दर्शन करा सकें? है कैपेबिलिटी हमारे? <laughs> हाँ? मान लीजिए कि वो दर्शन करना चाहे लेकिन नहीं करा सकते ना, हमारी भी कैपेबिलिटी नहीं है। तो अब सवाल आता है भगवान कौन है? भगवान हर जगह व्याप्त हैं। तो सवाल आता है कि क्या भगवान की कैपेबिलिटी है कि वो हमें अपना दर्शन करा सकें? तो हाँ, जवाब आता है कि हाँ, भगवान की ऐसी कैपेबिलिटी है। एक बार श्रील प्रभुपाद से किसी ने पूछा कि भगवान के लिए क्या सब कुछ संभव है? बोला भगवान के लिए सब कुछ संभव है। तो क्या भगवान कोई ऐसा पत्थर बना सकते हैं जिसको वो खुद ही ना उठा सकें? तो प्रभुपाद बोलते हैं हाँ, ऐसा भी हो सकता है, भगवान ऐसा पत्थर बनाए जो खुद भी ना उठा सकें। तो भगवान के लिए संभव है कि जो सर्व सर्व जगह, सारी जगह जो व्याप्त है, सब जगह जो उपस्थित है, उसका दर्शन भी वो खुद करा सके। आप, हम लोग तो इमेजिन भी नहीं कर सकते ना इस तरीके की चीज कि वो क्या चीज हो, कैसा होगा वो। अगर हर जगह से भगवान ही भगवान नजर आए तो हम कैसे उसका दर्शन करेंगे? हर जगह भगवान ही व्याप्त हो जाए, वो इतने महान हैं, इतने बड़े हैं, तो हम उनका दर्शन कैसे करेंगे? लेकिन भगवान ही हमको ऐसी शक्ति दे सकते हैं कि हम उनका दर्शन कर पाएं। तो अब प्रश्न आएगा कि क्या ऐसी सिचुएशन होगी जिसमें हम भगवान का दर्शन कर पाएंगे?
अर्जुन ये नहीं कह रहे हैं भगवान को कि आप यहाँ पे आ जाओ, नहीं तो मैं आपको नौकरी से निकाल दूँगा, अब ये दर्शन दो फटाफट से, ऐसा नहीं कह रहे हैं। भगवान is not order order carrier, वो कोई हमारे चाकर नहीं है। अगर हम उनको ऑर्डर करेंगे भी तो भी भगवान बाध्य नहीं है अपना दर्शन हमें कराने के लिए। तो अब क्या सिचुएशन बनेगी जिसमें भगवान हमें अपना दर्शन देंगे? तो प्रभुपाद जी तात्पर्य में कह रहे हैं, चौथे श्लोक के तात्पर्य में कह रहे हैं, किंतु यदि कोई प्रारंभ से भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लगा रहे तो वह भगवान का साक्षात्कार करने में समर्थ हो सकता है। कैसे होगा भगवान का साक्षात्कार? जब भगवान स्वयं हमें रिवील करेंगे। जब भगवान, क्योंकि हमारे अंदर तो शक्ति नहीं है, जैसे ये जंतु, शरीर में रहने वाला जंतु नहीं देख सकता कि पूरा शरीर कैसा है, हम इतने सूक्ष्म हैं, इतने छोटे हैं कि हमारे अंदर कैपेबिलिटी नहीं है भगवान का दर्शन करने की, लेकिन भगवान अगर अपने आप को स्वयं रिवील करें तो उनके पास ऐसी शक्ति है कि वो हमें अपना दर्शन करा सकते हैं। तो प्रश्न यहाँ पे हम ये डिस्कस कर रहे हैं अब कि क्या ऐसी सिचुएशन बनेगी जब भगवान हमें अपना दर्शन कराएँगे। तो एक चीज तो यहाँ पर ये आ गई कि यहाँ पर बोल रहे हैं प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि अगर कोई प्रारंभ से कोई भगवान की प्रेमा भक्ति करेगा तो उसको भगवान दर्शन करा सकते हैं। तो क्यों करा देते हैं? क्या ऐसी बात हो जाती है प्रेमा भक्ति करेंगे तो क्या बंधन है भगवान के लिए? हम्म, अहेतु की कृपा तो है ही, और क्या होगा? भगवान प्रेम के बंधन में बंध जाते हैं। भगवान अहेतु की कृपा करते हैं डेफिनेटली, बट वो बंधे रहते हैं भक्त से, वो हर समय भक्त के साथ प्रेम के संबंध में बंधे रहते हैं। भले हम बहुत ही निकृष्ट कैटेगरी के भक्त हों, भले हम कभी-कभी भगवान का नाम लेते हों, भले हम कभी-कभी बेध्यानी से भगवान की तरफ देख लेते हों, फिर भी भगवान इतने बड़े प्रेमी हैं कि वो अपने भक्त से बंधे रहते हैं। इसीलिए भगवान जो प्रेमा भक्ति करने वाला व्यक्ति है उसके साथ में उसको दर्शन देने के लिए तैयार हो जाते हैं। हमारी कोई कैपेबिलिटी नहीं है। जैसे मान लीजिए कि आ, कई बार बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस मेट्रो रेल में सफ़र करते हैं और एक आम जो, आ, जो चने बेचने वाला व्यक्ति है उसके साथ भी बात कर लेते हैं। अब वो चने बेचने वाले व्यक्ति के लिए तो कैपेबिलिटी नहीं है कि वो प्राइम मिनिस्टर मोदी से मिल लेगा, लेकिन वो अपनी इच्छा से चाहें तो ऊँचा व्यक्ति, बड़ा व्यक्ति नीचे उतर के आ सकता है और हमें दर्शन दे सकता है। तो यहाँ पर अर्जुन का ये भाव है, भगवान का ये भाव है कि अगर भक्त मेरी तरफ उन्मुख होगा, अगर मेरे लिए प्रयास करेगा तो मैं उसको दर्शन दे दूँगा। अर्जुन भी यहाँ पर यही कह रहे हैं कि यदि आप भगवान सोचते हैं मैं समर्थ हो सकता हूँ तो कृपया करके मुझे अपना असीम विश्वरूप दिखाइए। तो हर समय हमारे दैनिक जीवन में भी हम लोग की कई सारी लिस्ट होती है, बड़ी-बड़ी लिस्टें होती हैं भगवान से मांगने की, है ना। आप सब मुस्कुरा रहे हो तो यानी है हमारी लिस्टें ऐसी बनी हुई, राइट। और कई बार हमारे को लगता है कि हमारी लिस्ट पे कल जल्दी काम नहीं हो रहा है, हमारी शायद हम लाइन में बहुत पीछे हैं या भगवान हमें देख नहीं रहे हैं या हमारी तरफ नज़र नहीं है भगवान की, या भगवान है ही नहीं, पता नहीं, प्रभु जी इतने दिन से बोल रहे थे, अब तो लग रहा है कि है नहीं शायद। <laughs> है ना? ऐसा होता है हमारे जीवन में, हमारे को विश्वास हमारा घटने लग जाता है। लेकिन ये दैन्यता का भाव, ये विश्वास जिस भक्त के ऊपर ज़्यादा होता है, जिसका जिस, जितना ज़्यादा विश्वास होता है उतना ही ज़्यादा वो एलिजिबल होता है भगवान का दर्शन प्राप्त करने के लिए। क्योंकि भगवान ने अर्जुन को पहले अपना विश्व रूप दिखाया, उसके बाद चतुर्भुज रूप दिखाया और उसके बाद फिर द्विभुज रूप में वापस प्रकट हो गए। सारी कृपा कर दी अर्जुन के ऊपर, है ना? क्योंकि अर्जुन को पूर्ण विश्वास है भगवान की हर बात पे। पहले कह चुके हैं कि आपने जो कहा मैं उसको अच्छी तरीके से समझ रहा हूँ, मेरा मोह दूर हो गया है। तो हम साधकों को भी अगर हम लोग भगवान पे थोड़ा सा भी कुछ तो भगवान की मर्सी का सबने स्वाद चखा होगा, है ना, तभी आप लोग भक्ति कर रहे हो। तो वो स्वाद जो कभी चखा है, जैसे नारद मुनि की कथा में आता है कि नारद मुनि अपने पिछले जन्म की कथा सुनाते हैं व्यास देव जी को, है ना, और उसमें वो बताते हैं कि मैं पिछले जन्म में एक, एक दासी पुत्र था, एक काम, काम करने वाली स्त्री का पुत्र था, और हमारे घरों पे भक्ति वेदांती आते थे, मतलब बड़े-बड़े महान आचार्य आते थे और उनके लिए हम प्रसाद बनाते थे, भोग, भोग लगा के प्रसाद उनको देते थे और उनका उच्चिष्ट उनसे पूछ के मैं प्राप्त कर लेता था। तो एक बार ऐसा हुआ कि उनकी माँ को सांप ने डस लिया, उसकी मृत्यु हो गई, और फिर ये जो बालक था ये अकेला हो गया। तो ये भगवान का भजन में, क्योंकि भक्ति वेदांती इसका दिया हुआ प्रसाद ये पा रहा था, तो ये जो बालक था इसके हृदय के अंदर भक्ति के संस्कार उत्पन्न हो गए और ये भगवान के ऊपर मेडिटेशन करने लगा। और एक दिन ऐसा हुआ कि भगवान का दर्शन हृदय में प्राप्त हो गया, और जैसे ही भगवान ने दर्शन दिया उसके बाद तुरंत भगवान गायब भी हो गए। तो उतने सुंदर दर्शन के लिए अब ये लालायत होकर जगह-जगह भटकने लगा ये बालक, और ढूंढने के लिए निकल गया कि कहाँ भगवान मिलेंगे, लेकिन फिर भगवान के दर्शन नहीं हुए। फिर एक बार एक शायद आकाशवाणी होती है जिसमें उनको बताया जाता है कि अब इस जीवन में तुमको भगवान के दर्शन नहीं होंगे, अब दोबारा नए जीवन में तुमको भगवान के दर्शन मिलेंगे। तो एक स्वाद मिल गया ना भगवान का दर्शन का। और भगवान का वैसा दर्शन हम में से कितने लोग कर सकते हैं, क्या, क्या समझते हो आप लोग? वही एक तरीका है भगवान का दर्शन करने का, जैसे नारद मुनि को हुआ पिछले जन्म में। एक्चुअली अगर आपके पास दृष्टि हो तो आपको भगवान का दर्शन हर चीज में होगा, हर चीज में आप कर सकते हो। भगवान पहले बता ही चुके हैं इस चीज को। रसोहम अपसु कौन्तेय प्रभासाशस्मि शशि सूर्ययो। जैसे शशि और सूर्य का जो, जो, अ, प्रकाश है, जल का जो रस है, उसमें भी हम भगवान का आस्वादन कर सकते हैं। और हमारी जो छोटी-छोटी सेवाएं हैं उसमें भी जब भगवान हम पे कृपा करते हैं तो आप भगवान का साक्षात दर्शन कर सकते हो। तो उन दर्शनों का, उन कृपाओं को ध्यान में रखते हुए अगर हमारी वो जो सूची बनी हुई है, लिस्ट बनी हुई है, वो अगर पूरी नहीं भी हो रही है तो हमें ध्यान करना चाहिए कि हाँ भगवान तो हैं, उनकी कृपा को मैंने चखा तो है कभी-कभी, लेकिन पूरी तरीके से चख अभी पता नहीं लग रहा है।
तो क्या मैं ऐसा करूँ जिससे वो कृपा मुझे हर समय, हर पल महसूस होने लग जाए, दिखने लग जाए? क्या मैं करूँ ऐसा? तब अगर हम इस प्रकार से सोचेंगे तो हम और ज़्यादा प्रयास करेंगे इस मार्ग पे आगे बढ़ने के लिए, और ज़्यादा अपने आप को सुधारने का प्रयास करेंगे। हमने पिछली बार डिस्कस किया था कई सारी चीज़ें जिसमें कि हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो इस, अगर हम इस चीज़ को लेकर जागरूक रहेंगे तो, नहीं तो क्या होगा कि हम व्यापार ही करते रहेंगे। अगर हमारी इच्छाएँ पूरी हो रही हैं तो हम भगवान के पास जा रहे हैं, नहीं तो हम नहीं जा रहे हैं। लेकिन कृष्ण कह रहे हैं, कृष्ण यदि छूटे भक्ते भुक्ति मुक्ति दिया, कभू न देना प्रेम धन राखे न लुकाइया। अगर आप सिर्फ व्यापार के लिए कृष्ण के पास जा रहे हैं तो भगवान बहुत इजीली अपना पल्ला झाड़ लेंगे, बहुत आसानी से आपकी इच्छाओं को शायद पूरा भी कर दें, लेकिन कभी भी प्रेम धन आपको नहीं प्रदान करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अर्जुन का जो कंडक्ट है, जिस प्रकार से अर्जुन प्रार्थना कर रहे हैं कि कृपया करके भगवान मुझे आप अगर चाहें, अगर आपको लगे कि मैं दर्शन का पात्र हूं तो आप मुझे दर्शन दीजिए। तो पात्रता देख रहे, सोच रहे हैं अपनी कि मैं पात्र हूं भी कि नहीं हूं, मेरे अंदर योग्यता है कि नहीं है, मेरे अंदर कैपेबिलिटी भी है कि नहीं है, ये सब चीज़ों का विचार कर रहे हैं अर्जुन इसमें। एक और चीज़ इसमें जो आचार्य लोग बताते हैं कि अर्जुन ये भी सोच रहे हैं कि अच्छा ठीक है भगवान, आप अगर दर्शन, आप शायद ये भी सोचोगे कि ये दर्शन देने से मेरा कुछ फ़ायदा होगा कि नहीं होगा। एक्चुअली एक आगे वाले श्लोक में 11.8 में प्रभुपाद जी इसमें कह रहे हैं इस श्लोक के अंदर तात्पर्य में कि भगवान के इस स्वरूप को दर्शन करने से अर्जुन का पर्सनली कोई लाभ नहीं था। कैसे लाभ नहीं था? क्योंकि अर्जुन जो हैं अपने स्तर से नीचे आ जाते हैं इस इस दर्शन को करने से। अर्जुन का कैसा मूड है भगवान के प्रति? फ्रेंडली है ना, साख्य। तो अगर आपने जो, जिन्होंने भी नेक्टर ऑफ डिवोशन पढ़ा है, भक्ति रसामृत सिंधु पढ़ी है, उसके अंदर बताया जाता है कि दो कैटेगरीज का साख्य रस है। एक तो क्या है, विभ्रम बोलते हैं, और एक है विप्रलंब। एक विप्रलंब है और एक और कैटेगरी है। तो एक कैटेगरी ऐसी होती है साख्य रस की जिसके अंदर थोड़ा ऐश्वर्य का भाव है। आप लोग भगवान के किसी मित्रों का नाम जानते हैं? कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं? सुदामा, मधुमंगल और, और एक दो नाम। हाँ राधिका, बोलो। पीछे वाली, छोटी वाली राधिका। <laughs> हाँ बोलो। राधा, राधा, सॉरी राधा।
मेरा नाम
हाँ गलती हो गई, सॉरी सॉरी सॉरी। हाँ बोलो बोलो राधा बोलो।
जैसे होता है गोपी राधा है ललिता है विशाखा है।
हाँ वो तो सखी है फ्रेंड्स अभी तो सिर्फ़ फ्रेंड्स की बात हो रही है, जो उनके मेल फ्रेंड्स हैं भगवान के। उद्धव, ठीक है हाँ thank you Uddhav.
उद्धव।
और तो अब उद्धव एक फ्रेंड है, एक अर्जुन एक फ्रेंड है और एक मधुमंगल एक फ्रेंड है। तीनों फ्रेंड्स हैं। तीनों में क्या फ़र्क है रिलेशनशिप में? तीनों के रिलेशनशिप में क्या फ़र्क है?
मधुमंगल के भाव में ऐश्वर्य का भाव नहीं।
मधुमंगल is ऐश्वर्य नहीं वो
हाँ मधुमंगल के भाव में ऐश्वर्य का भाव नहीं है। जैसे भगवान ने जब गोवर्धन लीला करी तो भगवान ने तो उठा लिया एक छोटी उंगली पे पर्वत को। तो फिर मधुमंगल आदि जो उनके मित्र हैं वो बोलते हैं कि ऐसा है, हम भी तुम्हारे साथ में खड़े हो जाते हैं, ये डंडा लगा के, नहीं तो तुम थोड़ी देर में अभी तुम गिर जाओ, गिर जाओगे, तुम ज़्यादा स्टाइल मत मारो <laughs> इस समय गोपियों के सामने हाँ। हम उठा, हम भी तुम्हारी हेल्प कर रहे हैं। तो भगवान ने जरा सा अपनी उंगली नीचे खींची तो ऐसे डग डगमगाने लगा, बोला अरे क्या हुआ क्या हुआ, जल्दी उठाओ उठाओ, ये क्या हो रहा है हमारे साथ में, है ना। तो ये जो भाव है ना इन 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 मित्रों का, वो कैसा भाव है कि ये अपने आप को भगवान से श्रेष्ठ समझते हैं। तो इनकी जो इनकी जो ज्ञान है कि भगवान भगवान है, ये ढका हुआ है। हमारा ज्ञान भगवान भगवान है, वो ढका हुआ है कि नहीं ढका हुआ है? हाँ ढका हुआ है। हाँ हम क्या समझते हैं?
हम भगवान
मधुमंगल क्या समझते हैं?
फ्रेंड है भगवान श्रेष्ठ।
ये तो भगवान नहीं है, मैं शायद होऊँगा शायद, लेकिन ये कृष्णा तो भगवान नहीं है, इसकी तो मैं पिटाई कर दूँगा, ये भाव है। तो हम मधुमंगल के लेवल पे आ गए।
नहीं हमारे दूसरे।
तो मधुमंगल का ज्ञान ये नहीं है कि कृष्ण भगवान है, हमारा ज्ञान भी ये नहीं है कि कृष्ण भगवान है। क्या फर्क है हमारे और मधुमंगल के बीच में?
उनका प्रेम है भगवान के लिए बहुत
उनका प्रेम है, उनका ज्ञान जो है वो योग माया द्वारा ढका हुआ है, और हमारा ज्ञान महामाया द्वारा ढका हुआ है। हम ये समझ रहे हैं कि हम परमेश्वर हैं, हम स्वयं भगवान हैं, ईश्वर अहम अहम भोगी। मधुमंगल क्या सोच रहे हैं कि वो भगवान से इतना अधिक प्रेम कर रहे हैं कि उस प्रेम के अंदर, उस प्रेम के, के इतनी ज्यादा बढ़ोतरी है उस प्रेम की कि उसके कारण उनका वो ज्ञान ढक गया कि ये भगवान है। ठीक है, उद्धव और मधुमंगल में क्या फर्क है? हमने अपना और भगवान का डिफरेंस तो समझ लिया कि हम महामाया द्वारा ढके हुए हैं और भगवान ये मधुमंगल योग माया द्वारा ढके हुए हैं। अब उद्धव में और मधुमंगल में क्या फर्क है? उद्धव के अंदर ये ऐश्वर्य का भाव है, उनके अंदर ये अंडरस्टैंडिंग है कि हाँ ये भगवान है, भगवान है, बट हाँ मेरे साथ इनका एक, एक संबंध सखा के रूप में भी है, लेकिन उसमें एक आ, क्या कहना चाहिए, लिमिट है। उसमें वो भगवान के कंधे पे नहीं चढ़ेंगे, भगवान के साथ कुश्ती नहीं लड़ेंगे। जैसे मधुमंगल ये बोल सकते हैं कि मैं तुझे गेम में हरा दूँगा, जो हमारी कुश्ती की चल रही है उसमें मैं तेरे को हटा हरा दूँगा और तेरी पिटाई भी कर दूँगा अगर अगर जरूरत पड़ेगी तो। ये मधुमंगल कह सकते हैं, लेकिन उद्धव ऐसा नहीं कह सकते हैं। तो उनके अंदर एक डेकोरम है, अब अर्जुन का कैसा भाव है? मैंने जैसे पिछले हफ़्ते आपको बताया था कि अर्जुन कैसे डील कर रहे हैं भगवान को, बोल रहे ए यादव, वो राजा हैं, यादव हैं, लेकिन यादव का क्या है? यादव नीचे राजा है, नीचे वाले राजा हैं और कुरुज बेटर राजा हैं। हाँ बेटर क्षत्रिय हैं। तो वो कैसे डील कर रहे हैं भगवान के साथ में? अर्जुन भी विप्रलंब भाव में है, लेकिन अर्जुन से भी ज़्यादा गाढ़ा प्रेम जो ब्रिज के जो सखा हैं उनका है। तो अर्जुन के अंदर भी थोड़ा सा ऐश्वर्य है, लेकिन उतना नहीं जैसे उद्धव के अंदर है। तो अर्जुन भगवान के साथ कैसे डील कर रहे हैं कि अर्जुन बोल रहे हैं कि अब तुम यादव हो, हे सखा, हे कृष्ण, कभी कभी भगवान अर्जुन का पैर दबा रहे हैं, पर कभी अर्जुन भगवान का पैर दबा रहे हैं, ऐसा भी हो रहा है, इस तरीके की भी लीला हो रही है। तो जब भगवान अपना विश्व रूप दिखाते हैं और ये सारी बातें कर देते हैं तो अर्जुन सडनली ये रियलाइज़ करते हैं कि अरे मेरे से तो बहुत बड़ा अपराध हो गया, मैं भगवान को कैसे, मैं आपको यादव बोल रहा था, आपको अपना सखा बोल रहा था, हम लोग एक पलंग पे सो जाते थे, मैं कैसे ये सब कर रहा था, ये स्वरूप आपका देख के तो मुझे डर लग रहा है। तो अचानक से अर्जुन अपने स्तर से नीचे जाते हैं। तो यानी अर्जुन को फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ? नुकसान हो गया। तो अब यहाँ पर ये जो अर्जुन की रिक्वेस्ट है कि भगवान अपना विश्व रूप दिखाइए, तो अर्जुन क्या बोल रहे हैं, अगर आपको उचित लगे तो दिखाइए। तो अब उचित और अनुचित का विचार जब करेंगे तो क्या सोचा जाएगा कि फायदेमंद है या नुकसान है। तो अर्जुन का फ़ायदा है या नुकसान है? तो भगवान को दिखाना चाहिए नहीं दिखाना चाहिए? नहीं दिखाना चाहिए, है ना। लेकिन जैसे इसमें आचार्य लोग जो एक्सप्लेन करते हैं, बड़ा सुंदर भाव है। जैसे चातक पक्षी होता है, चातक पक्षी को वो प्रे करता रहता है क्लाउड से कि बादलों से कि मुझे जल मिल जाए। तो जब बादल बारिश करेंगे तो चातक को सिर्फ़ फ़ायदा होगा या और लोगों को भी फ़ायदा होगा? चातक को फ़ायदा होगा, लेकिन सभी को फ़ायदा हो जाएगा, राइट। तो ऐसा नहीं है कि एक जन पे जब कृपा हो रही है तो सिर्फ़ उसी को फ़ायदा मिल रहा है, सबको फ़ायदा मिल सकता है। तो अर्जुन ये भी कह रहे हैं कि भगवान अगर हो सकता है मुझे पर्सनली फ़ायदा ना हो, लेकिन अगर सबके लिए फ़ायदा है तो आप उस चीज़ को दिखा सकते हो। तो फ़ायदा क्या है सबका? सबका फ़ायदा ये है कि यहाँ पर भगवान ने स्टैब्लिश कर दिया कि मैं स्वयं भगवान हूँ और सब चीज़ों में व्याप्त हूँ, और वो व्याप्तता जो है भगवान की वो इस विश्व रूप में दिख रही है। अगर किसी को मेरे इस द्विभुज सुंदर श्याम सुंदर रूप में किसी को इंटरेस्ट नहीं है और वो सिर्फ मेरी शक्ति के पीछे ही वो इंटरेस्ट ले रहा है, तो फिर ये इस रूप का भी दर्शन कर लो। तो सबको ये कन्विंस हो जाएँगे हर कोई व्यक्ति कि ये स्वयं भगवान है, तो इसलिए भी भगवान आप मुझे दर्शन करा सकते हो। तो इस प्रकार से एक वैष्णव दूसरों के कल्याण के लिए बहुत प्रयास करता है। अर्जुन यही प्रयास कर रहे हैं, दूसरों के कल्याण के लिए बोल रहे हैं कि भगवान आप अपना हमें विश्व रूप दिखा दो, और फिर भगवान आगे आने वाले श्लोकों में दिखाएँगे। इसमें बहुत सारी ऐसी चर्चाएँ हैं जो आने वाले श्लोकों में हम डिस्कस करेंगे, बट आज के ये दो श्लोकों में बस यही मेन पॉइंट्स मैं डिस्कस करना चाहता था। अगर किसी का कोई डाउट है, क्वेश्चन है, कमेंट है, तो प्लीज़ आप बता सकते हैं। हाँ जी प्रभु।
जब युधिष्ठिर और दुर्योधन कृष्णा के पास जाते हैं और उनसे हेल्प मांगने के लिए।
हम्म हम्म
दुर्योधन तो सेना मांग लेता है।
हम्म।
युधिष्ठिर उनको मांगते हैं तो उनको तो एहसास था ना कि
अर्जुन अर्जुन मांगते हैं हाँ। हम्म।
तो वो एहसास उनको उसी टाइम था कि ये भगवान है।
हाँ।
तो जैसे अभी आप कह रहे हैं कि वो दोबारा उनको एक्सप्लेन करना पड़ा या अर्जुन को कन्विंस करना पड़ा तो वो भाव क्यों आया?
हाँ। हाँ। वो इसलिए नहीं मान मानते हैं। अर्जुन का भाव प्रभु जी का प्रश्न ये है कि जब अर्जुन और दुर्योधन दोनों भगवान के पास हेल्प मांगने गए मदद मांगने गए तो भगवान ने ऑफ़र किया कि एक तरफ़ तो मैं रहूँगा और मैं युद्ध नहीं करूँगा एक तरफ़ मेरी सेना रहेगी तो पहले मैं अर्जुन को मौका देता हूँ तो अर्जुन ने भगवान का चयन किया। तो आपका प्रश्न ये है कि अर्जुन तो जानते थे कि भगवान भगवान है और इसीलिए उन्होंने एक फ़ायदे का सौदा ले लिया कि चलो भगवान को ले लेता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। उन्होंने इसलिए नहीं भगवान का चयन किया कि भगवान भगवान है। उस समय भी उनकी उस उस बुद्धि को योग माया ने ढका हुआ है, जिसमें ये विचार आता है कि ये भगवान है। वो भगवान को भगवान के प्रेम के लिए मांग रहे हैं। भगवान का संग चाहते हैं, इसलिए भगवान को मांग रहे हैं। उनका ये सोचना है कि अगर भगवान ये कृष्ण मेरे साथ में है तो हम दोनों मिलके सब कुछ जीत सकते हैं। बट इसलिए नहीं कि ये भगवान है, हम सब कुछ विजय प्राप्त कर लेंगे। ये उनके हृदय का भाव है। वो भगवान की भगवत्ता के तत्व को भूले हुए हैं उस समय भी वो। जबकि दुर्योधन कैलकुलेशन कर रहा है, वो ये सोच रहा है अकेला कृष्ण क्या करेगा और ये तो युद्ध भी नहीं कर रहा है तो इसको लेके मैं क्या करूँगा, आज तो मामा जी खुश हो जाएँगे, आज तो मैंने इंटेलिजेंट वाला काम किया है, आज मैं सेना लेके आऊँगा। बट बाद में शकुनी उनको बोलता है कि भाई ये तुमने गलत कर दिया, जहाँ पे कृष्ण होंगे वहाँ पर वो इतने इंटेलिजेंट हैं कि कुछ भी कर सकते हैं। तो आप समझ गए आपके प्रश्न का उत्तर?
कृष्ण जी ने अकेले ही कितने युद्ध जीते हुए
हाँ हाँ।
सुंदर
बट फिर भी क्योंकि भगवान की योग माया भगवान की लीला को पोषण देती है, तो उसमें जो भक्त हैं, शुद्ध भक्त हैं, वो हर समय ये भूले रहते हैं। जैसे यशोदा माई के सामने भगवान अपनी वो लीला दिखाते हैं जिसमें अपना मुँह खोलते हैं और उनको ब्रह्मांड का दर्शन हो जाता है। हम्म? तो यशोदा माई सडनली सोच, उनका क्या भाव है? विप्रलंब भाव है वात्सल्य में। वात्सल्य के अंदर वो पूरे गाढ़ा प्रेम है भगवान भगवान के लिए, जिसमें उनको ये एहसास नहीं है कि ये भगवान है। उनको क्या लग रहा है, ये तो मेरा बालक है और अगर मैंने उसको दूध नहीं पिलाया तो ये कमजोर हो जाएगा, इसकी सेहत बिगड़ जाएगी। उनका ये भाव है। बट जैसे ही भगवान का वो देखा कि भगवान पूरे ब्रह्मांड का दर्शन करा रहे हैं मुँह के अंदर, तो उनको कैसा लगा? यशोदा माई अपने लेवल से नीचे आ गई। उनको लगा कि ये तो भगवान है, इनको मैं गोद में बैठाई हुई हूँ। इमीडिएटली भगवान सतर्क हुए, अरे ये क्या हो रहा है, ये तो <laughs> यशोदा मैया जो है ये तो अलग कैटेगरी में चली जाएँगी। तो फिर से उनकी योग माया उनकी बुद्धि को आच्छादित कर देती है।
तो हर भक्त जो है भगवान उसको ज़्यादा रेलिश करते हैं। जैसे गुरु महाराज अपने एक लेक्चर में बताते हैं कि भगवान का एक नाम है स्तव प्रिया। स्तव प्रिया का क्या मतलब होता है? जो स्तुतियाँ हैं शास्त्रों की वो भगवान को अच्छी लगती हैं सुनने में। और यहाँ पर जब गोपियाँ भगवान के साथ डील करती हैं तो क्या कहती हैं, है ना? आपके उड़ीसा में जगन्नाथ जी को क्या कहते हैं? कालिया। हाँ, कालिया कहते हैं। कालिया किसी को कहोगे तो क्या करेगा वो, है ना? कालिया कहेंगे तो काली, कालिया तो एक तरीके से एक अपशब्द हो गया ना कि तुम काले हो, काले कलूटे हो, है ना? तो गोपियों की जो गालियाँ हैं वो भगवान को वैदिक स्तुतियों से ज्यादा अच्छी लगती हैं। तो इसीलिए ये हायर रस हैं। ये पाँच प्रकार के जो रस हैं जिसमें शांत, दास्य, साख्य, वात्सल्य और माधुर्य या श्रृंगार रस, है ना? तो ये जो पाँच रस हैं इनमें भी नेक्टर ऑफ डिवोशन जब आप पढ़ेंगे भक्ति रसामृत सिंधु, उसमें डिविजन्स हैं इन रसों के। तो भगवान को जो शुद्ध प्रेम है, जहाँ पर इस बात का ज्ञान नहीं है भक्त को कि मैं भगवान हूँ, और भगवान के साथ स्पॉन्टेनियस रागानुगा लेवल पे, रागानुगा लेवल पे जब एक्सचेंज हो रहा है तो वो भगवान को ज़्यादा पसंद आता है। लेकिन अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है यहाँ पर कि क्या हम उस लेवल को इमिटेट कर सकते हैं? क्या हम भगवान को गाली देना शुरू कर सकते हैं आज से? क्योंकि आपको तो ये पता लग गया कि भगवान को ये अच्छा लगता है, तो हम कैसे व्यवहार करेंगे? तो हमेशा हमें अपने स्तर पर रह के व्यवहार करना है। इसीलिए हम आज की डेट में साधक हैं, साधना भक्ति कर रहे हैं। हम लोग अभी रागानुगा स्तर पे भक्ति नहीं कर रहे हैं। तो हमें हमेशा अपने जीवन में हमेशा, जैसे अगर आपने षड गोस्वामी अष्टकम पढ़ा है तो उसमें एक आती है ना लाइन कि संख्या पूर्वक नाम गानन तिभि। तो गोस्वामी कौन है, किस लेवल के भक्त हैं? वो रागानुगा, वो स्वयं मंजरियाँ हैं भगवान की, है ना? स्वयं मंजरियाँ गोस्वामी का रूप लेके आई हैं, लेकिन वो भी उस लीला में नाम ध्यान पूर्वक संख्या पूर्वक ले रहे हैं, संख्या पूर्वक प्रणाम कर रहे हैं, संख्या पूर्वक स्तुतियाँ कर रहे हैं। तो उन्होंने ये आज उदाहरण रखा है कि अगर हमें ऐसा लगता भी हो कहीं हृदय के हृदय के अंदर हमें ऐसा लगता हो कि मेरा स्तर तो बहुत उच्च है, अभी लोगों को पता नहीं लग रहा है, <laughs> लेकिन <laughs> लेकिन अपने हृदय के अंदर वो भाव को अंदर ही समेटना चाहिए और बाहर से हमें आचरण साधक का करना चाहिए, पूरे उसी तरीके से जैसे हमारे गुरुजनों ने हमें बताया है। और वैसा करने से ही हमारा प्यूरिफिकेशन होगा। वो रागानुगा स्थिति अपने आप आ जाएगी, वो अपने आप रिवील हो जाएगी। हाँ, दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशिता, वो अपने आप रिवील हो जाएगी, आप उसको इमिटेट नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो आज थोड़ा छोटा शॉर्ट था, but this is what I wanted to. हाँ बोलिए बोलिए।
तो जैसे भगवान को एक नाम आत्माराम
हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ
सेल्फ रिलायंस और उनको किसी दूसरे की ज़रूरत नहीं है खुद को एंजॉय करने के लिए, इसलिए इसलिए भगवान को आत्माराम एक दूसरे नाम।
यूज़ हो जाता है
हम्म।
और दूसरी जगह एक और रेफरेंस आता है कि भगवान ने अपने आप को अनेक असंख्य जीवों के रूप में एक्सपैंड किया just to you know enjoy himself तो जब भगवान को ज़रूरत नहीं है, भगवान आत्मा राम है, उन्हें किसी दूसरे की ज़रूरत नहीं है एंजॉयमेंट की तो फिर उन्होंने इतना एक्सपेंशन बाकी जीवों के रूप में क्यों करा?
हम्म। हम्म।
उसकी उसकी लॉजिक भी कि भगवान अपने आप को एंजॉय करने चाहते करना चाहते हैं, इसलिए भगवान ने अपने आप को असंख्य जीवों के रूप में, चाहे श्रीमती राधा रानी के रूप में, चाहे बलदेव जी के रूप में, हर तरीके से एक्सपेंड किया।
हम्म। हम्म। तो प्रभु जी एक होता है तत्व विचार, एक होता है रास विचार। तो भगवान भगवान की क्रियाओं को, भगवान के, की चीज़ों को हम अपनी भौतिक बुद्धि से नहीं समझ सकते हैं। भगवान आत्माराम हैं, लेकिन भगवान अपनी स्वतंत्र इच्छा से खुद चाहते भी हैं कि मुझे एंजॉय करना है और उसके लिए वो विस्तार करते हैं। इसी को कहते हैं अचिंत्य भेदाभेद तत्व। हम इसको अपनी भौतिक बुद्धि से नहीं समझ सकते हैं। जैसे कोई व्यक्ति है जिसके पास सौ करोड़ रुपए हैं let's say, है ना, तो उसको कमाने की इच्छा नहीं है। ये एक भौतिक उदाहरण ले रहा हूँ मैं, उसको कमाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी वो चाह सकता है कि मैं और पैसा कमाऊं। देखते हैं ना, दुनिया में ऐसा होता है ना, सारे अमीर लोग ग्रीड के कारण ये चाहते हैं कि हम और पैसा कमाएँ, करेक्ट? तो ज़रूरत तो नहीं है उनको करने की। तो आत्माराम भगवान को आवश्यकता नहीं है, वो अपने आप में सेल्फ सेटिस्फाइड है, लेकिन अपनी ही स्वतंत्र इच्छा से वो स्वयं चाहते हैं भक्तों के साथ आनंद करना, और उसमें वो भक्तों का ही बेनिफिट देख रहे हैं। वो देख, जैसे भगवान यहाँ संसार में आते हैं, अब मान लो रावण को, कुंभकर्ण को और क्या नाम है कंस को मारने के लिए भगवान को आने की जरूरत थी क्या? उसकी सांस की नली वहीं से दबा देते तो मर जाता वहीं पे। मतलब <laughs> उनको आवश्यकता नहीं है अवतार लेने के लिए, लेकिन क्यों अवतार ले रहे हैं? हाँ, क्योंकि भगवान अपने भक्तों के लिए ये लीला सुंदर सुंदर करना चाहते हैं, क्योंकि उसमें भक्तों को आनंद मिलता है, उसके लिए मेनली आते हैं भगवान। तो उसी प्रकार भगवान अपना विस्तार कर रहे हैं उन असंख्य जीवों में और उनके साथ आनंद कर रहे हैं और उस आनंद को बढ़ा रहे हैं। तो वो आनंद भी, आनंद भी, क्योंकि भक्त जैसे भगवान आनंद भोगते हैं, फिर भक्त उसको उससे ज़्यादा आनंद भोगता है भगवान के साथ सेवा करके, तो भगवान भक्त का आनंद बढ़ जाता है। फिर भगवान का आनंद और बढ़ता है जब भगवान और उनके साथ व्यवहार करते हैं। तो ये एक होड़ चलती रहती है भक्त में और भगवान में आनंद को बढ़ाने की। तो आनंद असीमित हो जाता है, बढ़ता ही चला जाता है, अनंत आनंद हो जाता है, जो हम अपनी भौतिक बुद्धि से कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो let us wait for the time when it will be revealed to us. हमें उस समय का इंतजार करना है जब ये हमारे को हृदय में समझ में आएगी ये बात। लेकिन अभी हम जान सकते हैं, अपनी भौतिक बुद्धि से थोड़ा सा समझ सकते हैं।
अर्जुन जैसे बहुत क्लियर है, अगर आप इस श्लोक में देखें तो अर्जुन कह रहे हैं कि भगवान को कैसे रेफर कर रहे हैं, भगवान बोल रहे हैं, भगवान को बोल रहे हैं परम ईश्वर और पुरुषोत्तम, है ना। तो देखा जाए तो यहाँ पर ऑलरेडी ये रिवील हो रहा है कि अर्जुन को क्लियर ज्ञान है कि भगवान पुरुषोत्तम है। पुरुषोत्तम का क्या मतलब होता है, पुरुष का क्या मतलब है? पुरुष का मतलब जो इंजॉयर है, और पुरुष उत्तम यानी जो बेस्ट इंजॉयर है, जो सबसे बड़ा इंजॉयर है, ये पुरुषोत्तम का मतलब होता है। तो भगवान पुरुषोत्तम भी हैं, आत्माराम भी हैं, लेकिन वो पुरुषोत्तम भी हैं। भगवान की छह चीजों में भगवान जब आता है तो उसमें एक ऐश्वर्य ये भी है कि वो सबसे ज्यादा फेमस हैं, और एक ऐश्वर्य ये भी है कि वो सबसे बड़े वैरागी हैं। तो फेमस वैरागी जो है, अगर वैराग्य ही है तो फेम की क्या जरूरत है, लेकिन वो सबसे ज्यादा फेमस भी हैं और सबसे बड़े वैरागी भी हैं। तो ये सारे द्वंद्व, जैसे मैंने बताया, वो ऐसा पत्थर बना सकते हैं जो खुद भी ना उठा सके। तो उनके अंदर, भगवान के अंदर सारे द्वंद्व जाके खत्म हो जाते हैं, है ना। जैसे इस संसार का कोई चोर है तो आप उसको कैसे देखोगे, हीन दृष्टि से देखोगे। जब लेकिन भगवान जब चोरी कर रहे हैं तो वो वर्शिपेबल बन गए। आप अगर कहीं से छोटा सा, अगर कहीं पे आपने हार आपकी हो गई या आप कहीं से भाग गए तो आपका अपयश होगा। और भगवान को आज भी भजन करा जाता है रणछोड़ राय के नाम से, अभी भी उनको पूजा करा जाती है। तो भगवान के लिए हर चीज पॉजिटिव हो जाती है, क्योंकि भगवान हर चीज को जीवंत कर देते हैं, हर चीज बढ़िया है। जब वो संसार में आके रिफ्लेक्ट होती है तो वो द्वंद्व में आ जाती है, वो अच्छा और बुरा दो चीजों में विभाजित हो जाती है। लेकिन जब तक वो भगवान के संदर्भ में यूज होती है हर चीज, तब तक वो सिर्फ अच्छी होती है। वहां द्वंद्व नहीं है भगवान के धाम में, यहाँ द्वंद्व है। ठीक है। <laughs> यस यस माता जी बोलिए।
वो जब भगवान ने अनिरुद्ध जी को दर्शन दिया था रथ में, तो वो स्वरूप और ये जिस स्वरूप है
भगवान वृंदावन के बाहर जाते हैं कभी? भगवान वृंदावन के बाहर नहीं जाते। तो भगवान जब जो भी भगवान की लीलाएं वृंदावन के बाहर होती हैं वो उनके विस्तारों के थ्रू होती हैं, वसुदेव के थ्रू होती हैं। तो वो नारायण स्वरूप जो दिखाते हैं उस पर शेष शेष शैया पे लेटे हुए यमुना जी।
यमुना जी यमुना जी।
यही था आपका प्रश्न?
मतलब that was not universal form और
नहीं, that was not universal form. वो तो उसमें तो वो दर्शन होता है ना कि वो शेष शैया पे लेटे हुए हैं और भगवान विहार कर रहे हैं।
विष्णु फॉर्म विष्णु फॉर्म सही।
तो भगवान ने विश्व रूप दिखाए हैं, लेकिन और पहले जब कौरवों की सभा में दिखाया, हाँ, और किसको दिखाया?
दुर्योधन एक वो राजा जो गुफा में सोया हुआ था।
नहीं नहीं, मुचुकुंद को नहीं, वो नहीं दिखाया, विश्व रूप नहीं दिखाया।
नहीं उसमें नहीं था।
और किसको, विराट रूप किसको दिखाया? आप सबको पता है। हाँ? किसको?
वो तो माउस में जो that was not Virat वो यूनिवर्स
अर्जुन को तो दिखाया, और किसको दिखाया?
हाँ। संजय।
बलि महाराज को। इतना जब बड़ा विशाल स्वरूप किया कि पूरे दो पग में, तीन पग में
सबको पता था लेकिन कोई भी
पूरा।
हाँ?
सबको पता था लेकिन कोई
हाँ वो ध्यान नहीं जाता।
नहीं वो कृष्ण वाले से कृष्ण से रिलेट करके पूछ रहे हैं।
हाँ।
उस अवतार में।
ठीक है, मान लिया, क्या को पता था।
सिलेबस तो था।
<laughs> ओके, यस प्रभु, शंकरानंद प्रभु।
तो जैसे यहाँ पर लिखा है कि प्रभुपाद ने लिखा है कि वो यूनिवर्सल फॉर्म इसलिए दिखाया टू कन्विंस अदर्स तो ये जो यूनिवर्सल फॉर्म से अर्जुन को दिखा दिखा तो दूसरे कैसे कन्विंस हो गए?
हाँ। हाँ। दूसरे कैसे कन्विंस हो गए? क्योंकि अगर दूसरे लोग ये मान रहे हैं, अगर आप ये मान रहे हो कि यूनिवर्सल फॉर्म दिखाया या ये भगवान भगवान है तो कैसे मान रहे हो आप?
अर्जुन को दिखाया था।
कहाँ पे पढ़ा आपने वो?
नहीं मतलब
कहाँ पे पढ़ा? अगर आप गीता को प्रमाण मान रहे हो, अगर आप ये मान रहे हो कि ऐसा कोई वार्तालाप हुआ जहाँ पे कृष्ण और अर्जुन मिले, जहाँ पर कृष्ण क्लेम कर रहे हैं वो भगवान हैं, ऐसा महाभारत का युद्ध हुआ, तो किसके प्रमाण में मान रहे हो?
शास्त्रीय बेसिस
शास्त्र। उसी शास्त्र में लिखा हुआ है कि विश्वरूप दिखाया, लेकिन अगर भगवान दिखाते ही नहीं तो इसमें लिखा नहीं होता।
दिखाई
तो प्रमाण शास्त्र है। प्रमाण ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्रमाण क्या है। प्रमाण ये नहीं है कि मैं बोलूं आपको, मैं भाई मैं मेरे साथ में सब मानने वाले हैं, किसी का कुछ इंटरेस्ट है, मैंने बोला जी आज मैंने विश्वरूप दिखाया, अब कल से आप जाके बाहर जाके बोलने लग जाओ कि जी आनंद गौरांग ने विश्वरूप दिखाया, तो आप पूछोगे कि भाई शास्त्र में कहाँ लिखा है, बताओ भाई।
तो मेंशन शास्त्र में तो ये
<laughs>
तो जैसे विश्वरूप तो उसने इसको भी दिखाया था दुर्योधन को भी दिखाया था इससे मेंशन है।
नहीं, उसको दिखा नहीं था विश्वरूप।
तो उसे दिखा नहीं था पर शास्त्र मेंशन तो है।
हाँ, बट दुर्योधन तो ढीठ है ना, वो तो नहीं मान रहा।
तो उसी को मान वो नहीं मान रहा पर शास्त्र में तो मेंशन है ना।
हाँ हाँ हाँ,
तो हम उसी से कन्विंस क्यों नहीं हुए?
उससे भी हो सकते हैं। मतलब भगवान तो बहुत सारी अनंत लीलाएँ कर रहे हैं ना प्रभु, लेकिन हम लोग बहुत ज़्यादा ढीठ हैं। ऐसे देखा जाए तो भगवान एक ही लीला कर दें और उसी को बार बार सुनते रहे, लेकिन भगवान कितनी सारी लीलाएँ, कितने सारे ऑप्शंस दे रहे हैं। हम बुक डिस्ट्रीब्यूशन पे जाते हैं तो हम क्यों एक से ज़्यादा बुक देने की कोशिश करते हैं? क्योंकि हमें पता है कि लोग नालायक हैं, <laughs> एक से काम नहीं बनेगा इनका, ये चॉइस चाहिए इनको, किसी को एक चीज़ पिक करके आपका काम हो जाएगा। और भगवान अपनी लीला का विस्तार करते हैं भक्तों के आनंद के लिए, तो भक्तों को तो आनंद आता ही है ना, ये सारी वार्तालाप सुन रहे हैं तो भगवान के भक्तों को बड़ा आनंद है उसमें। तो इसको निगेटिव वैसे मत सोचिए कि जैसे होता है ना कि अगर, अगर नहीं दिखाते तो कन्विंस नहीं होते, ऐसा नहीं है। इसको दिखाने से भी कन्विंस होंगे, सिर्फ इतनी बात है। विश्व रूप को दिखाने से भी वो कन्विक्शन जो है बढ़ जाएगी, बट ऐसा नहीं है अगर ये नहीं दिखाते तो कोई और तरीका ही नहीं था कन्विंस होने का।
तो शास्त्रों में है भगवान कृष्ण तो वही का, वही काफ़ी था।
हाँ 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 तो मैं वही बता रहा हूँ कि भगवान अपनी लीला का विस्तार कर रहे हैं और उस लीला के पीछे कुछ कारण हो सकते हैं। भगवान राम के रूप में भी आए, कृष्ण के रूप में भी आए। अगर हम ऐसे तर्क लगाएँ कि भगवान ऐसा भी कर सकते थे, दूसरी लीला करने की आवश्यकता नहीं थी, तो वो कोई लॉजिक नहीं हुआ। भगवान अपनी लीला का विस्तार करते हैं भक्तों के आनंद के लिए और अपने आनंद का वर्धन करने के लिए। ये तो मेन कारण है। उसके बाद कई सारे एंसिलरी कारण हो सकते हैं। अब भगवान को कैकई ने क्यों चौदह वर्ष का वनवास बोला? अब अगर हम लोग लिखने वाले हों लीला लीला का क्या बोलते हैं, स्क्रिप्ट राइटर अगर हम हो, तो हम बहुत सारे ऑप्शन सोच सकते हैं कि नहीं ऐसे नहीं वैसे करना चाहिए था। चौदह साल की क्या जरूरत थी, एक साल के लिए भेज देते, रावण को ही बुला लेते, यहाँ पर निपटा देते उसको, कुछ भी ऐसे मतलब सोच सकते हैं। But we are not the script writers. Krishna is the script writer. उनकी योग माया जो शक्ति है वो भगवान की लीला को का विस्तार कर रही है, जिसमें भगवान को सबसे ज़्यादा आनंद आएगा और उनके भक्तों को सबसे ज़्यादा आनंद आएगा। उसके हिसाब से भगवान की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है।
कोई और कंफ्यूजन हो जैसे अपने भौतिक इंद्रिय से हम स्पिरिचुअल चीज़ को देख नहीं सकते।
हाँ जी जी
तो हम देख नहीं सकते या समझ नहीं सकते?
हाँ, जैसे मान लीजिए आप कई सारे लोग यहाँ पे बैठे हैं और मैं कुछ बोल रहा हूँ, क्या सब सुन रहे हैं?
नहीं ध्यान से नहीं सुना लग रहा है।
तो टेंशन हो जाते हैं।
<laughs> तो सब सुन तो सकते हैं और कानों में कुछ जा भी रहा है, लेकिन सब शक्ल से दिखा रहे हैं कि हम सुन रहे हैं। <laughs> बट कौन सुन रहा है कौन नहीं सुन रहा है ये पता लगेगा मुझे जब मैं आपका आचरण देखूँगा बाद में। तो हम देख के भी पश्यन अपि न पश्यति, देख के भी हम नहीं देखते हैं,
मतलब हम देख सकते हैं पर समझ नहीं सकते। ये डिफरेंस है। क्योंकि
हम देख के भी नहीं देख सकते, ये शास्त्र कह रहे हैं पश्यन अपि न पश्यति।
फॉर एग्जाम्पल मैं क्वेश्चन इसलिए बोल रहा हूँ जैसे उस समय कृष्ण जो कृष्ण थे उनकी बॉडी तो दिव्य थी ठीक है ना?
हम्म
पर देख तो सभी रहे थे उसको कृष्ण कृष्ण को ठीक है ना?
हम्म हम्म
पर कौन तो मनुष्य समझ रहे हैं कोई इसका कृष्ण पर देख पर उनको उनका फॉर्म तो सबको दिखाई दे रहा है ना तो फॉर्म को कोई कोई अलग रूप से ले रहा है कोई अलग रूप से ले रहा है।
हम्म जी जी एस या
तो उनका फॉर्म तो स्पिरिचुअल है तो फिर मेरा कहने का मतलब कि हम अपने भौतिक
हाँ, बट भगवान अपनी इच्छा से उसको रिवील कर रहे हैं ना।
हाँ प्रकाश
सबको रिवील कर रहे हैं उस समय।
हाँ हाँ, उसको रिवील कर रहे हैं और उनकी प्रेजेंस के बावजूद ऐसे लोग हैं जो उनको नहीं मान रहे।
पर भगवान भी आप बोल रहे हैं मैं अच्छा भगवान पर ये बोल रिवील उन्हीं को करते हैं जो समझ सकते हैं। मतलब हम अभी अभी समझ
भगवान भगवान अपनी इच्छा से हर किसी के सामने प्रकट हो सकते हैं। आप जब भगवान जगन्नाथ बाहर निकलते हैं रथ यात्रा के टाइम पे तो हर किसी को दर्शन देते हैं ना, वो अवेलेबल हैं, दर्शन देना चाहते हैं, अपनी इच्छा से आए और दर्शन दिया, लेकिन फिर भी लोग आंखें बंद कर लेते हैं, फिर भी लोग कीर्तन सुनते हैं तो कान बंद कर लेते हैं। तो भगवान अवेलेबल हैं। भगवान क्या चाहते हैं कि हम एक एक सेकंड के लिए भी संसार में रहें? आपको क्या लगता है? भगवान की इच्छा अगर जाननी चाहे तो क्या वो चाहते हैं कि हम एक सेकंड के लिए भी संसार में रहें? क्या कहते हो आप?
वो नहीं चाहते कि हम एक सेकंड के लिए भी संसार में रहें, लेकिन वो हमें फोर्स नहीं करते हैं। वो ज़बरदस्ती हमें यहाँ से खींच के निकालते नहीं हैं, वो हमें चॉइस दे रहे हैं। बट वो अलग अलग दृष्टियों से हमें अपने आप को, अपने आप को वो अवेलेबल करा रहे हैं। तो जिस समय वो लीला करने के लिए आ रहे हैं ब्रह्मा जी के एक दिन में, तो वो पूरा दिन का जो आगे का कार्यक्रम चलेगा वो उस एक लीला पे चलता रहेगा। आने वाले सारे समय में पूरे दिन में ब्रह्मा जी के ही लीला का बात चलती रहेगी। कृष्ण आए थे उस चतुर्युगी में, उस पर्टिकुलर मनवंतर में, उस चतुर्युगी में एक बार कृष्ण आए थे और उसका सब लोग गुणगान। हम पाँच हज़ार साल बहुत भाग्यशाली हैं, अभी आए थे कृष्ण पाँच हज़ार साल पहले। आज से करोड़ों करोड़ों साल बाद भी वही ब्रह्मा जी के दिन में कृष्ण का नाम लेते रहेंगे लोग।
तो अगर आज किसी जीन्स पहन के आ जाए, हाथ में गिटार लेके आ जाए तो हम तो नहीं पाएँगे कृष्ण।
हाँ, अगर भगवान रिवील करेंगे तो हम समझ सकते हैं।
नहीं तो उसको हम ऐसे ही कॉमन समझेंगे ये तो गिटार जीन्स पहन के आ गए।
हाँ, भगवान को उस समय भी लोग कॉमन समझ रहे थे। भगवान के लिए फेमस था ना, भगवान को शिशुपाल ने इतनी सारी गालियाँ दी, है ना। चलो एक और बात, <laughs> गोपियों ने गाली दी तो भगवान को क्या बोल रहा हूँ मैं, स्तव प्रिया में बता रहा था ना, तो गोपियों की गालियाँ कैसी लग रही भगवान को? किससे अच्छी लग रही है? स्तव, स्तुतियों से अच्छी लग रही है। शिशुपाल की गालियाँ कैसी लग रही थी? हाँ, बहुत खराब। वो भी तो गाली दे रहा था, गोपियाँ भी गाली दे रही हैं, शिशुपाल भी। क्या फर्क है दोनों के बीच में?
प्रेम भाव।
वही भगवान थे। गोपियाँ ज्ञान है कि भगवान है, लेकिन उनके ज्ञान को योग माया के द्वारा ढका जा चुका है। शिशुपाल को भी पता है कि भगवान है, लेकिन क्या समझ रहा है? महामाया द्वारा उसका ज्ञान ढका हुआ है और वो क्या समझ रहा है? मैं भगवान हूँ, ये तो ग्वाला है, ये तो जबरदस्ती पॉलिटिकली इसने अपने आप को यहाँ पे स्टैब्लिश कर दिया है। He is not fit to stay in this this meeting, वही सोच रहा था। तो <clears throat> तो क्योंकि उसकी एनवियसनेस के कारण आपका प्रश्न था, क्या था आपका प्रश्न?
कि आप भौतिक दृष्टि से आप स्पिरिचुअल को कैसे देखते हैं?
हाँ, भगवान जिस भगवान चाहते हैं आ जाते हैं, अवेलेबल हैं, फिर भी हम अपनी एनवियसनेस के कारण चॉइस है हमारे पास, हम ना देखें उनको। तो भगवान अगर जीन्स पहन के आना चाहेंगे, अव्वल आएँगे, आना नहीं चाहेंगे, हाँ नहीं, वो लिख देंगे पहले शास्त्र में कि मैं ऐसे आऊँगा एक बार।
आ जाते हैं। हाँ पर वो तो पर तो he is independent
ये शास्त्र उन्होंने ही लिखे हैं, हाँ, बट वो अपनी इंडिपेंडेंस इच्छा से भी शास्त्र में रिवील कर रहे हैं। तो जैसे भगवान चैतन्य महाप्रभु का अवतार षण्ण अवतार है, तो भी उन्होंने भागवतम में लिख दिया है ना, श्लोक थोड़ा सा हिंट दे दिया, क्योंकि वो खुद वो क्यों कर रहे हैं ऐसा प्रभु?
उनका डिफरेंस
क्योंकि उनका सारा का सारा आशय है अपने भक्तों का कल्याण। तो वो कोई भी काम ऐसा नहीं करना चाहते जिसमें भक्तों का कल्याण नहीं होगा। तो छन्न अवतार लेना है उनको, लेकिन फिर भी उसको भी रिवील कर दिया उन्होंने।
तो वो कोई ऐसा कार्य नहीं करेंगे जो शास्त्रों।
मेंशन नहीं है।
वो आ, कर सकते हैं लेकिन करते नहीं हैं।
कर नहीं करते नहीं
हाँ कर सकते हैं लेकिन करते नहीं है। क्यों? क्योंकि वो स्वभाव से वैष्णव के वैष्णव जन प्रिया हैं। वो वैष्णवों की भक्तों की कृपा के लिए आकर हर कार्य को करते हैं तो शास्त्र के विरुद्ध कार्य नहीं करेंगे क्योंकि उससे सबका अकल्याण होगा। इसलिए नहीं करते वो। कर सकते हैं।
तो जैसे भगवान
जैसे पिता है ना छोटा सा बालक है गोदी का बालक है माँ उसकी हत्या कर सकती कि नहीं कर सकती? गला दबा सकती है कि नहीं दबा सकती?
चाहे नहीं
दबाएगी माँ? नहीं दबाएगी। क्यों नहीं दबाएगी? प्रेम करती है उसका कल्याण चाहती है। तो जब भौतिक माँ ऐसा नहीं करेगी तो जो सबकी सच में माँ है जो सबका पिता है सब कुछ सब कुछ जिसका है वो ऐसा क्यों करेगा? कर सकता है लेकिन करेगा नहीं कभी ऐसा।
तो हमें भगवान की शक्ति की अनुभूति है।
है?
जैसे कुछ भी अनुभूति है, जैसे अगर थोड़ा सा आप सोचो, थोड़ा दिमाग लगाओ तो आपने जो फूल की गले के जो अपना हार पहन रखा है तो भगवान की एनर्जी दिखती है कि ये फ्लावर है, कैसे ये सेंट दे रहा है, खुशबू दे रहा है, एक ही ज़मीन से रोज भी उग रहा है और तो it's all miracle ठीक है ना?
हाँ। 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 हाँ हाँ।
तो उससे समझना भगवान की तो शक्ति की अनुभूति हो जाती है तो उनकी फॉर्म की अनुभूति नहीं होती।
हाँ।
ऐसा क्यों मतलब
तो नाम रूप गुण लीला धीरे धीरे एक स्टेजेस में रिवील होते हैं। तो अतः श्री कृष्ण नामादि न भवेत ग्राह्यम इंद्रिया। सेवोन्मुखे ही जीवादो स्वयं एव स्फुरति अदा। तो भगवान का नाम अतः श्री कृष्ण नामादि, नाम आदि, नाम रूप गुण लीला, ये हम अपनी भौतिक इंद्रियों से नहीं समझ सकते। तो क्या करना पड़ेगा? इन इंद्रियों को प्यूरिफाई करना पड़ेगा, आध्यात्मिक बनाना पड़ेगा, जो कि आप सेवा करने से होगा, जिसकी शुरुआत आप अपनी जिह्वा से कर सकते हो। तो जब ये धीरे धीरे सेवा बढ़ती चली जाएगी तो जो आपको अभी शक्ति की अनुभूति थोड़ी हो रही है, वो और होगी। तो ऑलरेडी प्यूरिफिकेशन हो रहा है, तभी तो अनुभूति हो रही है, नहीं तो लोग तो यही सोचते हैं कि हम तो खुद भगवान हैं और हम बना सकते हैं, माला को भी हम खुद बना लेंगे लेबोरेटरीज में, राइट? वो तो यही सोचते हैं। लेकिन आप समझ रहे हो कि भगवान कितने दयालु हैं, कितने सुंदर महकने वाले फूल हमें दे रहे हैं। तो ये बढ़ता चला जाएगा जैसे जैसे आपकी सेवा बढ़ेगी। भगवान अपने आप को रिवील करेंगे और हर चीज़ में आप भगवान का दर्शन कर पाओगे। ऐसे भक्तों को होता है।
हमेशा फेथ भी होना चाहिए।
तो फेथ फेथ ही तो प्यूरिफिकेशन है ना। प्यूरिफिकेशन का क्या मतलब है? कि भगवान की जो बातें आप सुन रहे हो वो आपको रिवील होने लग जाएँगी। हृदय में आत्मसात रियलाइजेशन जिसको हम बोलते हैं, जब रियलाइजेशन आएगा तो फेथ बढ़ जाएगा। सारा का सारा साइंटिफिक प्रोसेस है, ठीक है।
तो वो विराट रूप और विश्व रूप अलग है या एक ही है?
ये एक ही है। जैसे अब जैसे इंग्लिश में तो टाइटल दिया है, टॉपिक जो चैप्टर का है यूनिवर्सल फॉर्म, इसका मतलब है विश्व रूप। और हिंदी में क्या टाइटल है? विराट रूप। तो भगवान ने जो वहाँ पे दिखाया महाभारत धृतराष्ट्र की सभा में, उसको बोलते हैं विश्व रूप। इसको यहाँ पे बोलते हैं विराट रूप, लेकिन प्रभुपाद इसको ट्रांसलेट कर रहे हैं इंग्लिश में यूनिवर्सल फॉर्म। सेम ही है।
तो यूनिवर्सल फॉर्म तो मटेरियलिस्ट मटेरियल है it's not not spiritual
हाँ, मटेरियल है ना, it's not spiritual. ये इस, इस जगत का है, इस जगत का फॉर्म है।
इस जगत का नहीं। जगत का मतलब इस पूरे ब्रह्मांड में
हाँ। कि भगवान की भौतिक शक्तियों को वो सब दिखा रहे हैं ना हर हर तरफ़ से। यस संगीता माता जी
हाँ हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्ण माता जी
हाँ, प्रभु जी मेरा प्रश्न था कि जैसे अभी आपने बताया कि भगवान की योग शक्ति होती है माया शक्ति होती है।
हाँ।
तो प्रभु जी जैसे हम जो भी एक्टिविटीज हम करते हैं तो वो हम भगवान के जो थ्री मोड्स ऑफ़ नेचर हैं गुडनेस या इग्नोरेंस पैशन तो इन्हीं के अधीन होके हम कुछ भी एक्टिविटी करते हैं तो वो इन्हीं के मोड्स के अंदर में आता है नहीं?
आ,
तो अगर हम कहते हैं कि अगर जैसे आपने भी बताया कि अर्जुन का योग शक्ति से पहले भगवान ने उसको मतलब कवर किया हुआ था इसलिए उसको ज्ञान नहीं था।
हम्म।
और ऐसे ही हम अगर कहते हैं कि किसी ने अगर कुछ गलत किया है तो हम कहते हैं ये माया के वशीभूत है।
हम्म। हम्म।
तो ये माया और ये योग शक्ति ये भी भगवान के अंडर में आती है। और भगवान अगर इसमें कहते हैं थर्ड चैप्टर में कि ये जो थ्री मोड्स ऑफ़ नेचर है ये भी मेरे द्वारा कंट्रोल होते हैं।
हाँ। हाँ तो ये भगवान की जो माया शक्ति है वही हाँ तो वो तीन जो मोड्स ऑफ़ जो तीन मोड्स ऑफ़ नेचर है ना थ्री मोड्स ऑफ़ नेचर वही भगवान की माया शक्ति है।
जैसे थर्ड इसमें है उन्होंने प्रकृति क्रिया मानी हाँ वो कहते हैं अहंकार। हाँ जी।
भगवान की बहिरंगा शक्ति जो यहाँ पर डिपिक्ट होती है वो वो ये three modes of material nature ही है वो। वो एक ही चीज़ है।
तो इसमें प्रभु जी जैसे कहते हैं कि जैसे मोड ऑफ़ गुडनेस है या मोड ऑफ़ पैशन है तो गुडनेस में जब होता है तो आदमी अच्छा काम करता है तो वो गुण रजोगुण में आके गलत काम करता है। तो फिर जब ये सब कुछ भगवान के कंट्रोल में है तो फिर अगर कोई तो जैसे कोई गलत करता है तो वो भी फिर क्या भगवान ही चाहते हैं उससे भी गलत करवाना?
नहीं, भगवान चॉइस देते हैं हमें, परिस्थिति हमारे प्रारब्ध से हमें मिलती है और भगवान चॉइस देते हैं कि उस परिस्थिति में हम कैसे बिहेव करेंगे। तो जैसा हमने संग किया है, प्रकृति के जिन गुणों का हम पे प्रभाव पड़ रहा है, वो संग करने की चॉइस आपकी है ना, जैसे अभी आप यहाँ पर क्लास में हो, भगवान की चर्चा में बैठे हुए हो, ये आपने एक इंडिपेंडेंट चॉइस करी है, आप चाहते तो आप किसी बार में भी जा सकते थे, किसी डिस्को में भी जा सकते थे। तो अगर आप डिस्को में जाते तो वहाँ पर आपको तमोगुण का संग मिलता, अभी यहाँ पर आपको सतोगुण का संग मिल रहा है। अब इस, ये किसका संग करना, ये चॉइस आपने कर ली, उस संग के प्रभाव से आपके एक्शंस निर्धारित होंगे। और उस समय भी आपके पास एक लिमिटेड शक्ति जितनी आपकी है, उन गुणों को से लड़ने की जितनी शक्ति आपके पास है, उसके अनुसार आप फिर भी आप उनसे लड़ सकते हो, बट आपके पास चॉइस रहेगी हमेशा। You can give up in in front of those gunas. कई बार हम फाइट भी कर लेते हैं, जितना हम स्ट्रांग है, हमारी कितनी अच्छी साधना है, उस पर निर्भर करता है।
तो ये चॉइस के अंडर में आती है प्रभु जी, ये जैसे एक फ्री will जिसे हम कहते हैं कि, और जैसे फॉल्स ईगो भी भगवान जी कहते हैं कि ये अहंकार विमूढ़ आत्मा जो लोग हैं कहते हैं मैंने ये किया है, फॉल्स ईगो इसे कह रहे हैं भगवान जी, तो ये ये किसके अंडर में आता है मतलब? ये भी तो किसी गुण वही हो गया, मोड्स ऑफ़ नेचर में ही हो गया।
आ,
तो ये कुछ लोग जैसे अभी कह रहे हैं कि हम अगर हम डिवोटी एसोसिएशन ले रहे हैं हम ये मान
फॉल्स ईगो यानी अज्ञान है ना माता जी अज्ञान है ना? अज्ञान नहीं, तमोगुण है ना? फॉल्स ईगो का क्या मतलब है?
हाँ जी।
अज्ञान राइट अज्ञान क्या है? ज्ञान क्या है कि मैं कृष्ण का दास हूँ। अज्ञान क्या है कि मैं ईश्वर हूँ, मैं भोगता हूँ राइट
जी।
तो वो तमोगुण में
तो अगर जैसे हाँ तो ये अगर जैसे हमने हम ये मानते हैं कि ये भगवान सब कुछ क्योंकि हम लोग तो कृष्णा कॉन्शियसनेस में हैं हमने ये एक्सेप्ट करा कि भगवान सब कुछ करते हैं और तो हम कह रहे हैं हम मोड ऑफ़ गुडनेस में हैं और जो लोग ये नहीं मानते हैं तो वो मोड ऑफ़ इग्नोरेंस या मोड ऑफ़ पैशन में है।
हम्म।
तो ये भी भगवान के कंट्रोल में आता है भगवान कह रहे हैं कि जो अहंकार विमूढ़ आत्मा होते हैं जो वो लोग ये मानते हैं कि वो खुद कर रहे हैं ये सब काम।
हम्म।
तो लेकिन तमोगुण रजोगुण भगवान कह रहे हैं कि ये तो मैं ही करता हूँ।
नहीं नहीं माता जी मैंने जो बताया ना, जैसे कि हम किस गुण में हैं, ये तो हम चॉइस कर सकते हैं ना।
तो
हम जैसा संग करेंगे, वैसा हमारा गुण बनेगा, वैसे हमारे पर प्रभाव पड़ेगा। हर किसी जीव के अंदर तीनों गुण रहते हैं और वो अलग अलग मात्राओं में उसको प्रभावित करते रहते हैं। अब आप जिस गुण का संग करोगे, उस गुण का प्रभाव आपके ऊपर ज़्यादा होगा। तो अगर कोई व्यक्ति तमोगुण में है तो तमोगुण में रहने की चॉइस उसके पास है, वो चॉइस आपकी अपनी है। उसके बाद आपने तमोगुण का संग किया तो फिर तमोगुणी तरीके से आप एक्ट करोगे, तो वो जो फिर फिर जो एक्शन होगा वो गुण टेक ओवर कर लेंगे, वो गुण आपसे वो कार्य करा लेंगे, क्योंकि आपने पहले चूज कर लिया कि आपको उन गुणों के अंदर में रहना है। आप आप समझ रहे हो?
नहीं प्रभु जी मुझे थोड़ा बहुत समझ में नहीं आ रहा।
हाँ, क्या है वो श्लोक? प्रकृति क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ आत्मा कर्ता हम इति मन्यते। कि प्रकृति के गुणों से प्रभावित होकर हम कार्य कर, हमसे कार्य होता है, लेकिन अहंकारवश हम ऐसा सोचते हैं कि करने वाला मैं हूँ, करता मैं हूँ, बट गुण हमसे कार्य कराते हैं, राइट? ये है श्लोक। अब वो जो गुण हैं, उन वो गुण कैसे हमारे ऊपर प्रभावित प्रभाव डालते हैं अपना?
जी जी।
हम गुणों का संग करते हैं, हम सब, हमारे अंदर वो गुण हैं सबके अंदर, बट हम गुणों का संग करते हैं और वो चॉइस हमारे पास रहती है कि हम किस गुण का संग करें। और जैसे मान लीजिए आप चैंटिंग कर रहे हो, राइट?
जी।
तो चॉइस है आप सतोगुण में एटलीस्ट रहोगे तब चैंटिंग करोगे ना, या आप तमोगुण में भी एक्चुअली चैंटिंग कर सकते हो, आप सोते सोते लेटे लेटे चैंटिंग कर सकते हो, बट आप जब चैंटिंग कर रहे हो तो आप अपने अंदर सतोगुण को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हो। और कई सारी एक्टिविटीज़ हैं जो इसके विपरीत होती हैं, जिनको अगर हम करेंगे तो हमारे अंदर तमोगुण की भावना बढ़ेगी या रजोगुण बढ़ेगा। तो जब हम रजोगुण का संग करेंगे, ऐसे कार्य करेंगे जिससे रजोगुण बढ़े, तो फिर जो एक्शंस होंगे वो रजोगुण द्वारा प्रभावित होंगे, तो वो एक्शंस फिर रजोगुण द्वारा हो जाएँगे। लेकिन उसके पीछे हमने ऑलरेडी एक चॉइस करी हुई है, हमने एक काम करा हुआ है जिसकी वजह से हमारे अंदर रजोगुण बढ़ा है, तो वो इंडिपेंडेंट चॉइस हमारी होती है।
Thank you ठीक है प्रभु जी मैं और थोड़ा ट्राई करती हूँ पढ़ने का फिर आपसे पूछूँगी।
हाँ मतलब let us discuss it offline क्योंकि और सब लोगों को इसमें कोई डाउट है जो मैं बोल रहा हूँ? आप लोगों को क्लियर हो रही है बात?
क्वेश्चन क्या था?
क्वेश्चन क्वेश्चन ये है माता जी का कि हम एक तरफ़ तो बोल रहे हैं कि प्रकृति के गुणों के द्वारा सारे कार्य हो रहे हैं तो इस प्रकृति के गुण तो भगवान कंट्रोल कर रहे हैं तो सारा का सारा फिर तो काम भगवान का है, हमारा तो इसमें कोई रोल ही नहीं है। तो दोष हमारा नहीं है, भगवान का है फिर तो अगर हमसे कुछ गलत हो रहा है तो एक तरीके से, है ना? तो मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो प्रकृति के गुण हैं, उनका प्रभाव हमारे ऊपर तब पड़ता है जब हम उनका संग करते हैं।
हमारी इंडिपेंडेंस है ना।
हाँ हमारी जो माइन्यूट इंडिपेंडेंस है, उसका हम चॉइस कर कर हम गुणों का संग करते हैं और जैसे गुण का संग करते हैं, वैसा फिर हमारे पे प्रभाव पड़ता है। तो चॉइस तो हमारे पास ही है ना कि हम किस गुण का संग करेंगे।
सिचुएशन तो फिक्स है।
हाँ सिचुएशन फिक्स्ड है बट फिक्स्ड वो भी फिक्स इसलिए क्योंकि हमारे पास कर्मों के अनुसार वो फिक्स्ड है।
तो
हाँ
जब एक बच्चा पैदा होता है उसके पास कोई चॉइस नहीं होती।
हाँ। उसने प्रीवियस जन्म में चॉइस करी है ना?
उसकी चॉइस
उसकी प्रीवियस जन्म की चॉइस है ना? जब उसने शरीर छोड़ा था हाँ क्या है वो श्लोक?
वाले
हाँ अंत काले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम, है ना? अंत काल में हम जैसा स्मरण करते हैं अंत काल में हम स्मरण कैसा करेंगे? जैसा हमने पूरे जीवन कार्य किए हैं। जैसा पूरे जीवन कार्य किया है, वैसे ही गुणों का प्रभाव हमारे ऊपर पड़ेगा। वैसा ही हम स्मरण करेंगे, उसके हिसाब से हमें नेक्स्ट शरीर मिल जाएगा तो हमारी सिचुएशन फिक्स हो जाएगी। उसमें भी फिर हमारे पास चॉइसेस रहेंगी कि हम क्या काम कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। जैसा हम संग करेंगे, उसके हिसाब से फिर हमारे ऊपर प्रभाव रहेगा और हमारे एक्शंस उसके हिसाब से होंगे। हाँ जी, बोलिए।
प्रभु जी आप बता रहे थे कि भगवान ऐसा पत्थर बना सकते हैं जो खुद ही ना उठा पाए।
हाँ।
तो वो बनाएँगे कैसे ऐसा पत्थर जो खुद ही ना उठा पाए?
<laughs> इसका जवाब तो भगवान को ही देना पड़ेगा कि वो ऐसा क्यों करेंगे।
पकड़ लिया पकड़ लिया
प्रभु ये पूरा
नहीं वो कह रहे कि बनाएँगे कैसे जब वो उठा ही नहीं पाएँगे।
तो यही तो भगवान की अचिंत्य शक्ति है कि वो ऐसा कर सकते हैं। वो ऐसी चीज़ें
बच्चा भी परेशान हो गया पूरा पूरा फतवा वाला बात है ये।
प्रभु जी इसका एक जवाब है।
हाँ हाँ हाँ। अब बचाइए मेरे को।
जब नल नील वो लंका जाने के लिए पुल बना रहे थे तो जिस पत्थर के ऊपर राम लिखा जाता था वो तैरता था।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
और जब राम ने खुद उसके ऊपर राम लिख के पत्थर को डाला तो वो
ठीक।
डूब गया।
डूब गया।
<laughs> हाँ ये बहुत अच्छा आंसर है।
क्यों? क्योंकि क्योंकि जिसको वो खुद ही डुबो रहे हैं, जिसको उन्होंने खुद ही छोड़ दिया, त्याग कर दिया, तो वो डूबेगा।
हाँ। खुद ही त्याग दिया हाँ। <laughs> तो ये ये चीज़ ना दर्श के लिए बात समझने वाली ये है कि हमारी जो मटेरियल इंटेलिजेंस है, उससे हम हाँ?
प्रभु जी ने ये कहा कि भगवान ने, भगवान के नाम लिखने से तो पत्थर तैर रहे थे। अब जिस पत्थर पे भगवान ने स्वयं नाम लिखा अपना और फिर उसको फेंक दिया तो वो डूब गया, क्योंकि भगवान ने उसको छोड़ दिया ना एक तरीके से, ये बात कह रहे हैं।
छोड़ दे।
तो एक तरफ़ तो भगवान के नाम से पत्थर भी तैर रहे हैं और एक तरफ़ एक डूब गया। तो फ़र्क ये हुआ कि भगवान ने उसको छोड़ दिया। तो हमें ये समझना है कि हर भगवान की हर चीज़ को जब हम अपनी भौतिक इंटेलिजेंस से समझने का प्रयास करते हैं या हम ये समझते हैं कि हम तभी मानेंगे जब वो हमारे को समझ में आ जाएगा तो ये गलत बात है।
छोड़ने
ऐसे हमें नहीं सोचना है। कुछ कुछ चीज़ें अगर वो शास्त्र में लिखी हैं, आचार्यगण हमें बता रहे हैं तो उसको हमें उस समय मान लेना चाहिए ये सोचकर कि अभी मेरी कैपेबिलिटी नहीं है इसको समझने की। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा, अगर मैं अपनी साधना अच्छे से करूँगा, अपनी सेवा अच्छे से करूँगा तो वो चीज़ मुझे समझ में आ जाएगी, भगवान हमें रिवील कर देंगे। तो हम लोगों का ये प्रयास नहीं होना चाहिए। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि कल की बात है अ, अभी एक कॉन्वर्सेशन याद नहीं आ रहा कब की बात है, शायद कल की बात है, कि एक व्यक्ति मुझे मिला, उसने बोला कि अ, भगवान जो हैं, सॉरी मेरे दिमाग से वो इंस्टेंस निकल गया, मैं फिर बताऊँगा, याद आएगा एग्जैक्ट जब याद आएगा ना तो मैं बताऊँगा, उससे तुमको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी वो चीज़। तो हमें बेसिकली प्रयास ये नहीं करते रहना चाहिए कि हम हर चीज़ को समझ लेंगे। हाँ, अब याद आ गया। उन्होंने मुझे ये बोला कि मैंने उनको कृष्णा बुक एक्सप्लेन कर रहा था कल, तो कृष्णा बुक एक्सप्लेन कर रहा था तो मैंने एक प्रश्न उठाया कि भाई आ, कई बार लोग हमको आके बोल सकते हैं कि भगवान कैसे भगवान हैं, वो तो रासलीला करते हैं, गोपियों का वस्त्र हरण करते हैं। तो बोले नहीं नहीं नहीं, वो सब तो गलत बातें हैं शास्त्र में लिखने में। मैंने कहा नहीं, गलत बात नहीं है, आप इसको लॉजिकली लॉजिकली जस्टिफाई करने की कोशिश मत करो। वो भगवान ने किया है, वो भगवान ने गोपियों का वस्त्र हरण किया है, भगवान ने उनके साथ रासलीला करी है, लेकिन वो क्यों करी है और उसके पीछे कारण क्या है, ये इस किताब से आपको समझ में आएगा। आपने तो इजी सॉल्यूशन निकाला, बोला ये सब गलत है, तो ऐसा नहीं है। हम हर चीज को अपनी भौतिक बुद्धि से जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हर चीज को हम मटेरियल इंटेलिजेंस से नहीं समझ पाएँगे अभी, लेकिन अगर भगवान चाहेंगे तो हमें रिवील करेंगे वो।
इसको समझ सकते हैं वो जैसे जिसने ये मकान बनाया वो मकान उठा सकता है क्या?
हाँ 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 हाँ।
मतलब पॉसिबल है भौतिक जगत में भी कि भौतिक जगत में हम ऐसा कुछ बना सकते हैं जिसको हम उठा नहीं पा उठा नहीं सकते।
लेकिन भगवान ऐस, इसके आगे वाली लाइन भी सुन लीजिए, भगवान ऐसा पत्थर <laughs> बना सकते हैं जो खुद भी ना उठा सकें और फिर उसको उठा भी लेंगे।
उठा उठा भी ले।
क्यों उठा लेंगे? लॉजिकली अगर समझे तो भगवान की शक्ति बढ़ती रहती है हर समय, है ना, तो उनकी शक्ति बढ़ जाएगी तो उठा, उसको उठा लेंगे।
वो अब परेशान हो जाएगा बेचारा।
पत्थर की कम भी कर सकते
परेशान हो गया।
ये बैक टू गॉडेड में आया था ये। ओके, एनीवेज, ठीक है। तो पता नहीं आज आप लोग कंफ्यूज ज़्यादा हुए कि सीखे ज़्यादा।
नहीं नहीं।
नहीं नहीं वेरी
मतलब जब वो धर्म को साक्षात भगवत परिपूर्ण बोलते हैं मतलब भगवान की वाणी को ही धर्म बोलते हैं।
हाँ हाँ,
तो उसमें सारे शास्त्र आ रहे हो जाएँगे जो आचार्य ने लेके ये सिर्फ़ Bhagavad Gita को ही भगवान की वाणी है।
नहीं, भगवान की वाणी हमारे आचार्य ही बताएँगे कि क्या भगवान की वाणी है, क्योंकि गुरु साधु शास्त्र से हमें समझ में आएगा। व्यासदेव जी को नारद मुनि ने यही डांट लगाई ना कि आपने लोगों को कंफ्यूज किया है, वो भी शास्त्र ही हैं, लेकिन शास्त्रों में भी जैसे पुराणों में बोलते हैं तमोगुणी पुराण, रजोगुणी पुराण, सतोगुणी पुराण, तो किसी एक व्यक्ति के लिए कोई चीज़ सही हो सकती है। जैसे जो व्यक्ति एकदम निकृष्ट है, मांस भक्षण करता है, गलत तरीके का आचरण करता है, उसके लिए शास्त्र में अगर कोई बात लिखी गई है कि भाई तुम इस तरीके से मांस को खाओ, इस तरीके से तुम इसको, जैसे ड्रग एडिक्ट्स को ड्रग छुड़ाने के लिए कंट्रोल एनवायरनमेंट में ड्रग्स दी जाती हैं, तो वो सही है उनके लिए, उनको देना पड़ेगा वो ड्रग्स। लेकिन एक अच्छे खासे व्यक्ति को अगर कोई ड्रग्स देता है तो वो गलत है। तो इसीलिए अगेन हम वही कोशिश कर रहे हैं भौतिक बुद्धि को लगाने की। हम चाहते हैं कि एक स्टेटमेंट हमें मिल जाए जो कि ऑल सिचुएशंस में राइट हो जाए, बट ये प्रैक्टिकल नहीं है ना, ये यूटोपियन आइडिया है, ये सही नहीं है। तो हमें ये समझना है कि हर स्टेटमेंट को समझने के लिए गुरु साधु शास्त्र का सहारा लेना है, आसरा लेना है। तो शास्त्र की वाणी भगवान की वाणी है, लेकिन हमारे परिप्रेक्ष्य में वो वाणी हमारे को फॉलो करनी कि नहीं करनी, ये समझना पड़ेगा। वो गुरु साधु शास्त्र बताएँगे। वाणी तो भगवान की है, लेकिन अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग इलाज है। तो जरूरी नहीं है कि हर बात हर किसी पे लागू हो, ठीक है। ओके, तो अब हम लोग एक भजन गाएँगे और एक माला करेंगे।